रियल है। आप करीब सात सात आठ आठ दस दस माह से तैयारी कर रहे होंगे यूपीएससी का, यूपीपीसीएस का, लेकिन आप में से एक भी बच्चा नहीं होगा जिसको यूपीपीसीएस का या फिर यूपीएससी का प्रीलिम्स और मेंस का जो है सिलेबस याद है। और आप मुझे बताएँ कि अगर आपको सिलेबस ही नहीं पता है, यानी आपको रास्ता ही नहीं पता है, तो भटकना तय है। और मैं कोई चीज़ स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले उसके जो हैं पॉज और कॉन्स और उसका रास्ता यानी उसका सिलेबस के बारे में डिस्कस करता हूँ, साथ में जो आपको स्टडी मटेरियल के बारे में डिस्कस करता हूँ, और इसके बाद हम कोई कोर्स की शुरुआत करते हैं। कल से हमारी जो सामान्यतः तीन क्लासेस चलेंगी, लाइव चलेंगी। सबसे पहले मैं जो है एंशिएंट हिस्ट्री से स्टार्ट करूंगा। इसके अंतर्गत पहले मैं आपको ये बता दूं एंशिएंट हिस्ट्री, और फिर इसके बाद ऋचा मैम जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की उनकी क्लास चलेगी, जो कि लाइव ही क्लास होगी इस यूपीपीसीएस के अंतर्गत। कुछ क्लासेस हमारे यूट्यूब चैनल पर होंगी एडवर्टीजमेंट बेस पे, बाकी फिर हमारे ऐप पर क्लासेस होंगी। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि जो है आलोक सर, आलोक सर जो है अभी रिसेंटली उनने दो से तीन बार यूपीपीसीएस का इंटरव्यू भी दिया है रिसेंटली। उनकी हम आपके साथ है एक जो है मार्कशीट भी शेयर करेंगे। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि आलोक सर जो है आपके साथ जुड़ेंगे। हमारी जो इसमें बेहतरीन फैकल्टी जो वेल क्वालिफाइड है वो ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब भी करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत जॉब करते हैं, और वो भी यहाँ पर जो है क्लासेस लेंगे और उनकी जो है रेगुलर क्लासेस चलेंगी। उनकी क्लासेस फाइव फिफ्थ ऑफ सितंबर से चलेंगी। आ, आ, क्या नाम है आलोक सर की। ओके, चलो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें सिलेबस जैसे डिस्कस करना, जैसे कि मैंने बताया। देखो यूपीपीसीएस और यूपीएससी के अंतर्गत एक समानता है। समानता पे हम देख लेते हैं कि क्या समानता है। मैं आपको बता दूं कि यूपीपीसीएस और यूपीएससी में अगर आप कोर्स की समानता की बात करें तो इसका सिलेबस लगभग लगभग जो है बहुत ज़्यादा सिमिलरिटी है, समानता है इसके सिलेबस में। लेकिन इसकी जो प्रकृति है, यूपीएससी की जो प्रकृति है और जो यूपीपीसीएस की प्रकृति है, इनकी प्रकृति में दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। यूपीएससी का जो एग्जाम है ये कॉन्सेप्ट बेस्ड एग्जाम है, ये इंफॉर्मेटिव एग्जाम नहीं है। इसमें इंफॉर्मेशन का महत्व तो है लेकिन उतना महत्व नहीं है जितना कि यूपीपीसीएस में है। मैं आपको बता दूं और हजारों उदाहरण बता सकता हूं कि जिन्होंने चार चार बार यूपीएससी का इंटरव्यू दिया है और उनका यूपीपीसीएस का प्रीलिम्स भी क्वालिफाई नहीं हुआ है। उसकी ये वजह नहीं है कि वो यूपीपीसीएस लायक आ, मतलब योग्य नहीं है। उसका सिंपल ये है कि रणनीति दोनों की अलग-अलग है, और अगर रणनीति दोनों की अलग-अलग है तो आप ही बताएं कि यूपीएससी की रणनीति में आप यूपीपीसीएस को क्वालिफाई कर पाना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, क्योंकि ये देखो इंफॉर्मेटिव बेस्ड एग्जाम है, इसमें जो है फैक्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, फैक्ट की मतलब ठीक ठाक ज़रूरत होती है। यूपीएससी में उतना फैक्ट का ज़रूरत नहीं होता है, कॉन्सेप्ट का बहुत ज़रूरत होता है। तो हम इसमें प्रॉपर जो एक बैलेंस होता है उस बैलेंस को आ, समायोजित करते हुए आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको जो है प्रीलिम्स परीक्षा का जो फर्स्ट पेपर है, जो आपका समान अध्ययन, उसका सिलेबस आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा। अनु हाँ, आज हमारा ये जो है बैच हमारा जो है सबसे पहले एंशिएंट हिस्ट्री में ही शुरू करूंगा और उसका जो हम टाइम रखेंगे वो 4 पीएम रखेंगे, 4 पीएम ये लाइव क्लास रहेगी अनु, ठीक है। बाकी का ऋचा मैम अपना टाइम बता देंगी कि ऋचा मैम का जो है कौन सा टाइम रहेगा और आलोक सर का भी टाइम बता दिया जाएगा। चलो पहले आप यहाँ पर थोड़ा सिलेबस देखें। देखो, और अगर कोई अगर डाउट होता है तो ये हमारा नंबर है, देखो 9555, अच्छा यहाँ पर लिख देते हैं खाली में, और सभी टीचर अपना जो है नंबर उपलब्ध करवाएंगे। अगर कोई भी डाउट होता है, कभी भी डाउट होता है तो आप कॉल कर सकते हैं। अगर उनके पास तुरंत टाइम है तो आपका डाउट सॉल्व करेंगे। अगर आपके पास टाइम, उनके पास टाइम नहीं है तो आपको टाइम दे करके वो जो है आपका डाउट सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये नंबर है 9555031427, ठीक है, ओके। चलो हमारा जैसे कि आप देखोगे यूपीएससी का सिलेबस देखे होंगे कुछ बच्चे, तो इसमें पहला है कि भाई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं, यानी नेशनल और इंटरनेशनल जो इवेंट है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की जो है समसामयिक घटनाएं, इनको जो है इस सिंपल सा कि करंट अफेयर्स की बात हो रही है। जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूं कि भाई यूपीएससी के अंतर्गत आपको 18 माह का करंट अफेयर्स पता होना चाहिए, बल्कि यूपीपीसीएस के अंतर्गत आपको जो है 12 माह का current affairs more than sufficient है। अगर आप जो है 12 से 13 माह का जो है करंट अफेयर्स कंप्लीट रखते हैं तो ये आपके लिए जो है मोर देन सफिशियंट, ठीक है। इसके बाद आप आते हैं अगले सेगमेंट में कि भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। देखो भारत के इतिहास का मतलब क्या है यहाँ पर, भारत के इतिहास का यहाँ पर सिंपल सा मतलब है कि भाई एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और भारत का जो राष्ट्रीय जो आंदोलन है जो है मॉडर्न हिस्ट्री। अब देखो हमने अपने पढ़ने के आ, सरलता के हिसाब से हमने एंशिएंट, मेडिवल और जो है मॉडर्न में बांट रखा है। तो भारत के इतिहास के अंतर्गत हमें जो है एंशिएंट, मेडिवल और जो है मॉडर्न, इसमें से सभी को पढ़ना पड़ेगा। इतिहास के अंतर्गत भारतीय इतिहास के जो है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक पक्षों की व्यापक जानकारी पर विशेष ध्यान देना होगा। दूसरा कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर अभ्यर्थियों से स्वतंत्रता आंदोलन की प्रकृति, विशेषता, राष्ट्रवाद और इसका अभ्युदय यानी उदय और स्वतंत्रता प्राप्ति के बारे में सामान्य जानकारी जो है अपेक्षित है।
समान जानकारी अपेक्षा रखी गई है। अगला है कि भारत और जो है विश्व का भूगोल, ज्योग्राफी के अंतर्गत सामान्य जानकारी की परख होनी चाहिए। इसके अंतर्गत सामाजिक और आर्थिक भूगोल पूछा जाएगा, विश्व का भूगोल पूछा जाएगा और भारत का भूगोल पूछा जाएगा। साथ में देश के भौतिक और सामाजिक और आर्थिक जो है भूगोल से संबंधित इसमें से प्रश्न पूछे जाएँगे, ठीक है। इसके बाद आपका पॉलिटी यानी भारतीय जो है राजनीति और जो है शासन संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, पंचायती राज और लोक नीति, आधिकारिक प्रकरण और भारतीय राज व्यवस्था, ये आपका पॉलिटी के अंतर्गत है। वहीं अर्थव्यवस्था संस्कृति के अंतर्गत देश के पंचायती राज और सामुदायिक विकास सहित राजनीतिक प्रणालियों का ज्ञान होना जरूरी है और भारत की आर्थिक नीति के व्यापक लक्षणों और भारतीय संस्कृति की जानकारी किससे संबंधित इसमें से प्रश्न पूछे जाएँगे। दूसरा बात यह है कि भाई आर्थिक और सामाजिक विकास, सतत विकास, गरीबी और अंतर्विश्व जनसांख्यिकी, सामाजिक क्षेत्र के जो इनिशिएटिव्स और इन सभी जो अभ्यर्थियों की जानकारी का परीक्षण, जनसंख्या, पर्यावरण और नगरीकरण, उनसे संबंधित समस्याएँ, इनके परिप्रेक्ष्य में जो है जानकारी अभ्यर्थी को रखना पड़ेगा। वहीं पर्यावरण और पारिस्थितिकी संबंधी सामान्य जो है विषय, जैव विविधता, जलवायु परिवर्तन, इस विषय में जो है विशेष विशेषज्ञता की, स्पेशलिटी की कोई जरूरत नहीं है। इसमें आपको सामान्य समझ होनी चाहिए, ठीक है। अगला है आपका जो है सामान्य विज्ञान। अच्छा, एक चीज सबसे बढ़िया बात पर यूपीपीसीएस के अंतर्गत सामान्य जनरल साइंस से जो है करीब 15 से 20 क्वेश्चन होते हैं और ये आपका डिसाइडिंग फैक्टर होता है। अब सामान्य विज्ञान के प्रश्न जो है दैनिक अनुभव और प्रेक्षण से संबंधित विषयों सहित जो है विज्ञान के सामान्य परिबोध और जानकारी पर आधारित होंगे, जिसकी किसी भी सुशिक्षित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकेगी और जिसमें वैज्ञानिक विषयों का जो है विशेष अध्ययन नहीं किया गया है। अभ्यर्थियों से यह अपेक्षा होगी कि उत्तर प्रदेश के जो विशेष परिप्रेक्ष्य में उपर्युक्त विषयों से विषयों का उन्हें जो है सामान्य परिचय हो। सिंपल सा मतलब ये कहा जा रहा है कि जो यूपी स्पेशल है, देखो ये तो आपने जो है यूपीएससी के अंतर्गत जो पढ़ना है लगभग लगभग वही चीजें हैं, बस पढ़ने का तरीका हमारा थोड़ा डिफरेंट होगा। हम यहाँ पर क्या है फैक्ट बेस्ड, देखो कॉन्सेप्ट तो पढ़ेंगे लेकिन फैक्ट का थोड़ा सा बम्बार्डमेंट ठीक ठाक होगा। साथ में यूपी स्पेशल, यूपी स्पेशल से आ, मैं आपको बता दूँ कि पिछले कुछ सालों में एक जनसंख्या, नगरीकरण और यूपी स्पेशल से करीब करीब जो है 20 से 25 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और ये भी आपके लिए एक डिसाइडिंग फैक्टर होता है। अब हम आते हैं सेकंड पेपर। अब देखो आपका वो यहाँ पर प्रीलिम्स के अंतर्गत जो आपका जीएस और फ़र्स्ट है, यानी जीएस फ़र्स्ट मतलब जनरल स्टडी और जो सी सेट है तो हम सी सेट भी प्रोवाइड करवाएँगे। इसमें आपको कॉम्प्रहेंशन मिलेगा, इसमें से इंटरपर्सनल स्किल मिलेगा, संप्रेषण भी मैं अलग से करवाऊँगा यहाँ पर। तार्किक और विश्लेषणात्मक योग्यता होगी, निर्णय क्षमता और समस्या समाधान होगा, सामान्य बौद्धिक योग्यता होगी, प्रारंभिक गणित जो कि हाई स्कूल स्तर तक की होगी, अंक गणित, बीज गणित और सांख्यिकी, सामान्य अंग्रेज़ी हाई स्कूल स्तर तक की होगी, इसमें से एक्टिव पैसिव वगैरह आएँगे, मैं अभी आपको सबको बताऊँगा, दिखाऊँगा। और इसमें से आपको सामान्य हिंदी होगी जो कि सारा सब कुछ हम हिंदी और इंग्लिश ये भी करवाएँगे। अंक गणित के अंतर्गत आप यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि इससे संबंधित ये आपका सिलेबस मेंशन किया गया है कि अंक गणित में क्या क्या पूछा जाएगा, बीज गणित में क्या क्या पूछा जा सकता है, रेखा गणित में क्या क्या पूछा जा सकता है, स्टैटिक सांख्यिकी में और बारंबारता में क्या क्या पूछा जा सकता है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए ये, ठीक है। तो ये आपका अब देखो संख्या इसमें से अंक गणित में बड़ा जैसे नंबर सिस्टम कितना आसान है, प्राकृतिक जो है संख्याएँ, पूर्णांक संख्याएँ, परिमेय अपरिमेय संख्याएँ, वास्तविक संख्याएँ, ये बहुत ही आसान है, जो कि आपको सी सेट प्रॉपर कंप्लीट मिलेगा, यूपीएससी स्टैंडर्ड का मिलेगा। देखो यूपीपीसीएस में सी सेट काफी पुअर होता है रदर टू यूपीएससी। यूपीएससी की अपेक्षा में ये काफी जो है पुअर तो नहीं कहेंगे, लेकिन उतना बेहतर नहीं होता है जितना कि यूपीएससी में होता है। मैं बता दूँ, हिंदी माध्यम का बच्चा यूपीएससी में सीसेट की वजह से जो है बहुत बच्चा बाहर हो जाता है, लेकिन यूपीपीसीएस के अंतर्गत ऐसा नहीं है। अब जैसे ये देखो ना, सिक्स सेवेंथ का है, ठीक है, बेशक बेशक लिखा हुआ है टेंथ स्टैंडर्ड, लेकिन आपको इसमें महत्तम समापवर्तक, लासा मासा, औसत, अनुपात, समानुपात, परसेंटेज, ये सब तो आपका देख ही रहे होंगे ना, सिक्स सेवेंथ स्टैंडर्ड का है। इसमें से ब्याज, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, काम और समय, चाल समय दूरी, ये सब आपका ये अंक गणित के अंतर्गत, अरिथमेटिक के अंतर्गत आएगा। बीज गणित के अंतर्गत बहुपद और गुणनखंड, बहुपदों का लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक, शेषफल प्रमेय और सरल युगपत समीकरण, द्विघात समीकरण, सम, आ, जो है समुच्चय सिद्धांत, ये आपका टेंथ स्टैंडर्ड का ही है। रेखा गणित में त्रिभुज, आयत, वर्ग, समलंब चतुर्भुज, ये सारा पूछा जाएगा। और सांख्यिकी में आंकड़ों का जो संग्रह सेवेंथ और एट्थ में आप पढ़ते थे, ये आपको जो है इसके अंतर्गत होगा। आपको मैं यहाँ पर इंग्लिश वाला जो इंग्लिश में क्या क्या पूछा जाएगा कि भाई कॉम्प्रहेंशन, एक्टिव पैसिव आपने पढ़ा ही होगा सभी बच्चों ने, पार्ट ऑफ स्पीच हम लेकिन पढ़ाएँगे, परेशान नहीं होना, transformation and sentence, direct and indirect speech, punctuation spellings, word meanings and vocabularies uses, items and phrase and fill in the blanks. ये आपका ये जो है सी सेट वाला सिलेबस है यूपीपीसीएस का, और ये भी आपको वही 4999 में मिलेगा। और मैं आपको बता दूँ कि ये जो है महज कुछ दिनों के लिए है, ये फी जो है हाइक होगी, जैसे कि हमारी यूपीएससी की फी हाइक हुई है। ये आपका तो प्रीलिम्स का सिलेबस रहा।
यहाँ तक किसी भी बच्चा अगर कोई जानकारी चाहता है, किसी भी बच्चे को अगर इस सिलेबस में कोई मतलब लगता है कि कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। मैं एक एक बच्चे को जो है यहाँ पर रिप्लाई करूँगा। पूछिए, डरिए नहीं, मैं आपके रिप्लाई के लिए वेट कर रहा हूँ, आप पूछें। एक एक बच्चे को जो है मैं रिप्लाई करूँगा। कोई बच्चा अगर कुछ पूछना चाहे हमारे इस कोर्स के बारे में या इस प्रीलिम्स का जो मैंने आपको सिलेबस आपके साथ जो है डिस्कस किया, अगर आप पूछना चाहते हैं तो पूछिए। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आई थिंक आप जो है कुछ नहीं पूछना चाहते हैं। चलो, हिंदी में आपको देखो कितना पढ़ना है, वही टेंथ स्टैंडर्ड का है कि हिंदी वर्णमाला, विराम चिन्ह, ये सारा सब कुछ कम जो है पूजा मैम करवाएंगी। पूजा मैम हिंदी, हिंदी से नेट जे आर एफ है। फिर शब्द रचना, वाक्य रचना, अर्थ, शब्द रूप, संधि समास, क्रियाएं, अनेकार्थी शब्द, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, मुहावरे और लोकोक्तियां, तत्सम और तद्भव, देशज, विदेशी शब्द जो हैं, वर्तनी, अर्थबोध, हिंदी भाषा के प्रयोग में होने वाली जो अशुद्धियां और उत्तर प्रदेश की जो बोलियां, ये उत्तर प्रदेश की बोलियां मैं ही करवाऊंगा, ठीक है। तो ये आपका हिंदी, ये मतलब जो है सी सेट के अंतर्गत जो हिंदी का सलेब मतलब जो पोर्शन है, इतना आपको हिंदी में पढ़ना है, ठीक है। तो ये आपने देख लिया। इसके बाद हम मेंस की ओर चलते हैं और मेंस में हम देखेंगे कि जो आपका जीएस का फर्स्ट पेपर है, जैसे कि यूपीएससी के अंतर्गत होता है, तो यहाँ पर आप देखो तो भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से आधुनिक काल तक के कला के रूप, साहित्य और वास्तुकला, यानी यहाँ पर art and culture, art and culture. Hello Anu Shukla, very good afternoon. तो आर्ट एंड कल्चर होगा। 18वीं सदी के लगभग मध्य से लेकर के वर्तमान समय तक आधुनिक भारत का जो मॉडर्न हिस्ट्री है और आफ्टर इंडिपेंडेंस, ये सारा कंप्लीट करवाएंगे। मतलब जो आपका पूरा सिलेबस है जो फर्स्ट पेपर के अंतर्गत। फिर स्वतंत्रता संग्राम, इसके विभिन्न चरण और देश के विभिन्न भागों में जो है इसमें अपना योगदान देने वाले महत्वपूर्ण व्यक्ति और उनका योगदान पढ़ना है आपको मेंस के फर्स्ट पेपर में। स्वतंत्रता के पश्चात यानी जो आफ्टर इंडिपेंडेंस है या पोस्ट इंडिपेंडेंस है, देश के अंदर जो एकीकरण और पुनर्गठन जो हुआ, ये आपको पढ़ना है। और फिर इसके बाद आपको पढ़ना है कि विश्व के इतिहास में जो है 18वीं सदी के बाद जो घटनाएं हैं, मतलब जो कि बड़ी-बड़ी जो औद्योगिक क्रांति है, जो फ्रांस की क्रांति है, जो रसिया की क्रांति है, यानी world history, modern world history हमें पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद जो है राष्ट्रीय सीमाओं का पुनः सीमांकन, आ, सर आज से ही स्टार्ट हुई है क्या? हाँ बिल्कुल आ, जो है ये आरू शुक्ला आज से ही एक हमारा जो बैच स्टार्ट होने वाला है यूपीपीसीएस का, ठीक है। आज बस मैं सिलेबस डिस्कस कर रहा हूँ। इसके बाद हमें देखो कि साम्यवाद, पूंजीवाद, समाजवाद और जो है राष्ट्रीय सीमाओं का पुनः सीमांकन, उपनिवेशवाद, उपनिवेशवाद की समाप्ति, राजनीतिक दर्शन, ये सारा चीज हमें जो है फर्स्ट पेपर के अंतर्गत पढ़ना है। वहीं इसके बाद हमें भारतीय समाज की जो है, मैंने आपको जो कि भारतीय समाज की हमारी क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं, तो हमारी जो है लाइव तीन क्लासेस चलेंगी। तो भारतीय समाज की मुख्य विशेषताएं, भारत की विविधता, महिलाओं की भूमिका और महिला संगठन, जनसंख्या और उससे संबंधित मुद्दे, गरीबी और विकासात्मक मुद्दे, शहरीकरण और उनकी समस्याएं और उनके रक्षोपाय, साथ में सामाजिक सशक्तिकरण, संप्रदायवाद, क्षेत्रवाद और धर्मनिरपेक्षता। तो ये हम, हमारा जो है जीएस का जो मेंस का, ध्यान से सुनिएगा, जेंस मेंस का जीएस का जो है फर्स्ट पेपर है। अभी फर्स्ट पेपर कंप्लीट नहीं हुआ, आगे देखो ज्योग्राफी वाला पोर्शन बचा है। अब विश्व के भौतिक भूगोल की मुख्य विशेषताएं, वहीं विश्व के यहाँ पर देखो कि विश्व भर में जो है मुख्य प्राकृतिक संसाधनों का वितरण, डिस्ट्रीब्यूशन, दक्षिण एशिया और भारतीय उपमहाद्वीप जो को शामिल करते हुए विश्व और भारत सहित विभिन्न जो है भागों में प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय क्षेत्र में उद्योगों को स्थापित करने के लिए जिम्मेदार कारक फैक्टर। इसके साथ भूकंप, सुनामी, ज्वालामुखी हलचल, चक्रवात, ये सभी महत्वपूर्ण भू जो है भूभौतिकी घटनाएं। ये ज्योग्राफी आपको जो है मैं आपको बता दूं कि आलोक सर जो कि ऑलरेडी यूपीपीसीएस के कई बार मेंस क्वालिफाइड हैं वो पढ़ाएंगे, ठीक है, ज्योग्राफी। इसके बाद भौगोलिक विशेषताएं और उनके स्थान, अति महत्वपूर्ण भौगोलिक विशेषताएं, जल स्रोत और हिमावरण, वनस्पति और जो है प्राणी जगत में परिवर्तन और इस प्रकार से परिवर्तनों के प्रभाव, ये आपका फर्स्ट पेपर जीएस का ही है। भारत में समुद्री संसाधन और उनकी क्षमता, मानव प्रवास भारत पर जो है ध्यान देने के साथ विश्व में शरणार्थी की समस्या, चाहे रोहिंग्या की समस्या हो या फिर और, इसके साथ साथ जैसे कि उत्तर प्रदेश में विशिष्ट ज्ञान, इतिहास, संस्कृति, कला, वास्तुकला। अब हमें यूपी देखो मेंस में जैसे अभी तो आपने देखा ये सामान्य जानकारी थी जो कि यूपीएससी के साथ लगभग लगभग सिलेबस मैच करता था, लेकिन आपको यूपीपीसीएस के मेंस में अब उत्तर प्रदेश की विशिष्ट जो है ज्ञान, उत्तर प्रदेश का जो इतिहास है, उत्तर प्रदेश में जो कला, वास्तुकला, त्योहार, लोक नृत्य, साहित्य, क्षेत्रीय भाषाएं, विरासत, सामाजिक रीति रिवाज, पर्यटन, ये सारा सब कुछ उत्तर प्रदेश यानी यूपी स्पेशल की बात हो रही है। उत्तर प्रदेश का भूगोल का विशिष्ट ज्ञान, मानव इतिहास, मानव मानव ज्ञान और प्राकृतिक संसाधन, जलवायु, मिट्टी, वन, वन्यजीव और वन्यजीव अभ्यारण्य, खान जो है खान खनिज वगैरह यानी जो है संसाधन, सिंचाई, ये सारा सब कुछ यूपी स्पेशल के अंतर्गत पढ़ना होगा।
तो ये आपका जो है फर्स्ट पेपर मैंने डिस्कस कर लिया। ये आपका जो है सेकंड पेपर, सेकंड पेपर में सभी को लगभग यूपी यूपीएससी की ही तरह है। देखो भारतीय संविधान और ऐतिहासिक आधार, अब देखो यूपीएससी का जो आपका यानी जो सेकंड पेपर है तो उसमें भी पॉलिटी और जो गवर्नेंस है, इसी तरह यूपीपीसीएस में भी है। और जब मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपको ऋचा मैम यहाँ पर जो है पढ़ाएंगी, और ऋचा मैम जो है स्पेशल फैकल्टी हैं इसके लिए, आईआर के लिए, पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, तो यहाँ पर आपको वो बताएंगे कि भाई प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पॉलिटी कैसे पढ़ना है, जो है मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से पॉलिटी कैसे पढ़ना है, क्या डिफरेंसेस हैं दोनों में। और आंसर राइटिंग तो मैंने बताया है आपसे, प्रॉमिस कमिटी किया है कि एक हज़ार हम जो है मेंस का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, और डेली मैं खुद ही एक प्लान कर रहा हूं कि तीन से चार जो है क्वेश्चन लेके आऊं, आपको दूं और एक फॉर्म फॉर्मेट में हम डिस्कस करें। अब संघ और राज्यों के कार्य और उत्तरदायित्व, संघीय ढांचे से संबंधित विषय और चुनौतियां। अब देख रहे हो आजकल की अगर मान लो कि जैसे कि लगभग ऐसा होता ही है कि हमारे यहाँ जो है उनतीस तीस जो है स्टेट हैं और संघ है, तो संघ से जहां मान लो कि विपक्षी दलों की सरकारें होती हैं या लोकल गवर्नमेंट, मतलब जो है लोकल पार्टी की जो गवर्नमेंट होती हैं स्टेट्स में, तो कभी जो है उन पे बनती नहीं है। तो यहाँ पर संघ और राज्यों के जो संबंध हैं बहुत यहाँ पर डिटेल में डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। साथ में शक्ति और वित्त का हस्तांतरण और उनकी चुनौतियां। आपको देख रहे होंगे कि कई बार वित्त को लेकर के कई जो है क्लैशेस होते रहते हैं। आंध्र प्रदेश ने जो है कई आंध्र प्रदेश जो है आंध्र प्रदेश और संघ के साथ कई वित्त को ध्यान में रखते हुए कई ऐसे क्लैशेस हुए हैं, आपने कई बार देखा होगा। वो हम सारा सब कुछ यहीं पे वित्त आयोग और उससे संबंधित चीजें पढ़ेंगे। विभिन्न घटकों के बीच शक्तियों का पृथक्करण, विवाद निस्तारण तंत्र और संस्थान, जो अलग अलग जो कंपोनेंट हैं, जो घटक हैं, जो उनके बीच जो आ, जो है विवाद हैं, डिस्प्यूट हैं और जो निवारण है, वो सारा सब कुछ आपको सेकंड पेपर में पढ़ना पड़ेगा। भारतीय संवैधानिक योजनाएं और अन्य देशों के साथ जो है कंपेयर करते हुए, जो जैसे कि यूपीएससी के मेंस में आपको जो है रसिया का संविधान बताना होता है थोड़ा बहुत, साथ में आप जो है चाइना के संविधान के बारे में आप कंपेयर करते हैं और कुछ देशों के संविधान के बारे में कंपेयर करते हैं। कार्यपालिका और न्यायपालिका की संरचना, संगठन, कार्य और जो है सरकार के मंत्रालय और विभाग, प्रभाव समूह जो है प्रेशर ग्रुप यहाँ पर, औपचारिक और अनौपचारिक संघ, शासन प्रणाली में उनकी भूमिका, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम और उनकी मुख्य विशेषताएं, ये सारी चीज आपका सेकंड पेपर का हिस्सा है। अभी और है, अब विभिन्न इसमें संवैधानिक पदों पर नियुक्ति, विभिन्न संवैधानिक निकायों की जो है शक्तियां और कार्य, सांविधिक विनियामक और विभिन्न जो है अधिन्यायिक निकाय, सरकारी नीतियों और विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप और उनके जो अभिकल्पन और कार्यान्वयन के कारण जो है उत्पन्न विषय।
साथ ही साथ विकास प्रक्रिया और विकास उद्योग गैर सरकारी संगठनों, और जैसे ही मेरी क्लास खत्म होगी ना तो आप मुझे उस नंबर पे मैसेज करना, तो मैं आपको जो है इसका पूरा जो है सिलेबस वो कंप्लीट भेज दूंगा। सिलेबस हर व्यक्ति को याद होना चाहिए, रटा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप, मैंने बताया ना कि भाई सिलेबस रास्ता है, अरे क्या पूछा जा रहा है सिलेबस में क्या है, अगर आपको ये नहीं पता चलेगा तो आपको ये नहीं पता चलेगा क्या पूछा जा रहा है। तो सिलेबस हर हाल में आप 10 बार लिखिए, 20 बार लिखिए, लेकिन अगर लिख लिख के आप 10 से 12 बार 15 बार करेंगे तो आपको रट जाएगा। और जब रट जाएगा तो फिर आपको जरूरत नहीं है। अगर कोई टीचर पढ़ा रहा है ऐसा आपको सिलेबस से ही पता चलेगा कि कहीं बेवकूफ़ तो नहीं बना रहा है, टीचर सही पढ़ा रहा है, सिलेबस के अकॉर्डिंगली पढ़ा रहा है। ये जो है सिलेबस याद होने का फायदा होता है। और एक चीज़ मैं बता दूं जो रियलिटी है, हालांकि मैं ये कहानी बाद में बताऊंगा, लेकिन एक चीज़ बता दूं कि करीब निन्यानवे प्रतिशत बच्चे जो पाँच या सात साल से भी तैयारी कर रहे हैं यूपीएससी या यूपीपीसीएस का, उन्हें आज भी पूरा सिलेबस नहीं पता है। अगर नहीं भरोसा हो तो अपने सीनियर से पूछ लीजिएगा, बस बड़ा बड़ा बता देंगे कि इंडियन पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन सेकंड पेपर में है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और इकोनॉमी थर्ड पेपर में है, और जो है <laughs> फोर्थ पेपर में एथिक्स इंटीग्रिटी है, फर्स्ट पेपर में ज्योग्राफी आर्ट एंड कल्चर, ऐसा बता देंगे। आप ये पूछिएगा कि अच्छा एक चीज ये बताओ भैया कि सेकंड पेपर में अगर आप कह रहे हो कि पॉलिटी और गवर्नेंस है तो हमें क्या-क्या पढ़ना है, तो खुश हो जाएंगे। तो ये ध्यान रखिएगा, ये सबसे जरूरी बात है। और मैं आपसे देखो, मुझे लगता है 18 से 24 माह यूपीपीसीएस हो या यूपीएससी हो या कोई भी स्टेट सर्विस सिविल सर्विस हो, निकालना बहुत आसान है। अगर आप मेरे साथ बराबर मेहनत करते रहेंगे, जैसे कि मैं पहले दिन से ही पढ़ाऊंगा, उसके बाद जो है हमारा प्रॉपर घटना चक्र और उससे संबंधित, जैसे कि हमारा एक चैप्टर कंप्लीट हुआ, फॉर एग्जांपल हमें एंशिएंट हिस्ट्री से स्टार्ट करना है, तो एंशिएंट हिस्ट्री से स्टार्ट करना है तो अगर मान लो कि हम स्टोन एज जो पाषाण काल पढ़ेंगे, तो पाषाण काल पढ़ने के बाद हमारे जितने भी 100-200 जो घटना चक्र के जो क्वेश्चन होंगे वो आपको लगाना पड़ेगा, वो लाइव क्लास में आपको उसका आंसर देना पड़ेगा। तो उसके क्वेश्चन बाद में आपको मिल जाएंगे, मतलब पीडीएफ फॉर्म में, लेकिन आपको लाइव, इससे क्या होगा कि आपका साथ ही प्रैक्टिस होता चलेगा। इसके बाद जो है मेंस का हमारा जब सोसाइटी वाला पोर्शन चल रहा होगा तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है मैं आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस जो है जैसे हमारा चैप्टर समाप्त हुआ तो करवाऊंगा, ये सारा चीज ध्यान रखिएगा। मैंने आपको बताया इस कोर्स की स्पेशलिटी में आप डायरेक्ट टीचर से कनेक्ट कर सकते हैं, ये भी एक महत्वपूर्ण बात है। आप किसी भी संस्थान में ऐसा होता नहीं है, लेकिन हमने ये प्रोवाइड करवाया है। दूसरा कि भाई <clears throat> देखो, अब विकास प्रक्रिया और विकास उद्योग जो है इसमें से गैर सरकारी संगठन जिसको एनजीओ कहते हो, एसएचजी जो है स्वयं सहायता समूह, विभिन्न समूह और संघ, दानकर्ताओं, लोको जो है लोकोपकारी जो संस्थाएं हैं, वेलफेयर जो इंस्टीट्यूशन से संस्था, ये सभी पक्षों की जो भूमिका के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ में केंद्र और राज्यों के द्वारा जनसंख्या के प्रति जो है संवेदनशील वर्गों के लिए जो है कल्याणकारी योजनाओं और इन योजनाओं का कार्य निष्पादन और इन अति संवेदनशील वर्गों की रक्षा और बेहतरी के लिए जो है गठित तंत्र और विधि संस्थान और निकाय।
स्वास्थ्य, शिक्षा, मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित विषय होंगे, गरीबी और भूख से संबंधित विषय होंगे, ठीक है। साथ में शासन व्यवस्था, पारदर्शिता, जवाबदेही, ये आपका पता है, ये आपका गवर्नेंस वाला पोर्शन है, ठीक है। साथ में ई गवर्नेंस, उसके अनुप्रयोग, मॉडल जो है इसमें से सीमाएँ, संभावनाएँ, नागरिक चार्टर, पारदर्शिता, जवाबदेही, संस्थागत जो है कुछ अन्य उपाय। लोकतंत्र में जो सिविल सेवाओं की भूमिका, भारत और इसके जो है पड़ोसी पड़ोसी के पड़ोसियों के साथ संबंध, द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक समूह और भारत से संबंधित भारत के हितों को जो है प्रभावित करने वाले जो एग्रीमेंट्स हैं, जो संधियाँ हैं, जो करार हैं, वहीं भारत के हितों पर विकसित और विकासशील देशों की जो पॉलिसीज हैं और राजनीतिक का प्रभाव और प्रवासी भारतीय, यहाँ पर जो है हम आईआर के विषय में डिस्कस करेंगे। दूसरा कि महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ जो है संस्थान, संस्थाएँ और मंच, उनकी जो है संरचना, अधिदेश और राजनीतिक, प्रशासनिक जो है राजस्व, न्यायिक व्यवस्था इसके संबंध में, और उत्तर प्रदेश का जो स्पेशल यूपी है यानी यूपी स्पेशल, तो उत्तर प्रदेश का विशिष्ट ज्ञान, इसमें से करंट अफेयर्स होगा, क्षेत्रीय राज्य, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की जो है घटनाएँ, करंट अफेयर्स की जो बात हो रही है, ये आपका सेकंड पेपर भी हमने डिस्कस कर लिया जो है मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से। जीएस का जो थर्ड पेपर है तो इसमें भारत में जो आर्थिक योजनाएँ, उनका उद्देश्य और उनकी उपलब्धियाँ, नीति आयोग और नीति आयोग के बाद जो है पहले योजना आयोग और फिर नीति आयोग और उसकी भूमिका और सतत लक्ष्य। वहीं गरीबी, बेरोजगारी, सामाजिक न्याय और समावेशी विकास मुद्दे, जिसको इकोनॉमी के हम फर्स्ट मतलब पहली क्लास से ही ये स्टार्ट करते हैं। साथ में सरकारी बजट और वित्तीय प्रणाली के जो कंपोनेंट हैं, जो घटक हैं। इसके बाद आपको मुख्य फसलें जो कि इकोनॉमी के अंतर्गत एग्रीकल्चर में पढ़ाता हूँ, तो देश में विभिन्न भागों में फसलों का जो पैटर्न, सिंचाई और विभिन्न प्रकार की जो सिंचाई प्रणाली, कृषि उत्पाद का भंडारण, परिवहन और विपणन यानी जो मार्केटिंग और इससे संबंधित विषय और जो है बाधाएँ, किसानों की सहायता के लिए ई प्रौद्योगिकी, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कृषि सहायता और न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी, जन वितरण प्रणाली, उद्देश्य, कार्य, सीमाएँ, सुधार और बफर स्टॉक, खाद्य सुरक्षा संबंधी विषय, प्रौद्योगिकी, मिशन, पशुपालन संबंधी अर्थशास्त्र, ये सारा चीज आपको जो है थर्ड पेपर। देखो जैसे ही हम जैसे आ, हम कल से अपना क्लास स्टार्ट करेंगे, सर क्या हम समुद्र के पानी, आप बिल्कुल राहिल सो है, बिल्कुल आप कर सकते हैं समुद्र के पानी को, और बहुत सारी कंट्रियाँ करती भी तो हैं। आप मिडिल ईस्ट में चले जाएँ तो बहुत सारे ऐसे देश हैं जो समुद्र के पानी को ही मतलब पीने लायक, पीने के लिए उपयोग करते हैं, बस उसको जो है प्यूरिफाई करके।
देखो इसमें क्या है कि अगर टेक्नोलॉजी को हम और विकसित करें तो पॉसिबिलिटी है कि जो हमारे खर्चे हैं वो कम हो जाएँ। हम समुद्र के पानी को जब प्यूरिफाई करते हैं तो उसमें जो एक्सपेंसेस हैं, जो खर्चे हैं वो बढ़ जाते हैं। इसके चलते हम जो है अभी हमारे पास जो यानी जो भूमिगत जल है, जो ग्राउंड वाटर है, हम उस पर जो बेस्ड हैं। लेकिन आने वाले समय में आप देखिएगा कि वैसे स्टेट जैसे कि आप आ, मतलब जो समुद्र के साथ उनका बाउंड्री शेयर होता है, मतलब जो पेरिफेरी स्टेट्स हैं, जैसे जैसे केरला ले लो, तमिलनाडु ले लो या कर्नाटका, उधर उड़ीसा, तो आने वाले समय में प्रौद्योगिकी हमारी यानी सॉरी जो टेक्नोलॉजी है हमारी अगर और डेवलप कर लेते हैं तो जो हमारा एक्सपेंसेस है, खर्चा कम हो जाएगा, तो हम इसको उस पानी को प्योरीफाई करके उसको उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, बहुत सारे देश जो हैं ऐसा कर भी रहे हैं, मिडिल ईस्ट में आप जाएंगे ये ऐसा कर रहे हैं। ठीक है, ये आपको, ये आपका जो है इन्वायरमेंटल इकोलॉजी का हिस्सा होगा और ये आपको जो है प्रॉपर आलोक सर पढ़ाएंगे भी। अब भारत में खाद्य प्रसंस्करण और संबंधित उद्योग, कार्य क्षेत्र, महत्व और स्थान, ऊपरी और नीचे जो नीचे अपेक्षाएं और आपूर्ति श्रृंखला यानी फूड चेन। फिर स्वतंत्रता के बाद जो है भूमि सुधार, उदारीकरण और अर्थव्यवस्था पर प्रभाव, औद्योगिक नीति में परिवर्तन, औद्योगिक विकास, बुनियादी ढांचा, इसमें ऊर्जा, बंदरगाह, सड़क, विमानपत्तन, रेलवे, ये सब पढ़ेंगे। साथ में अब इसमें से हम science and science and technology वाला पोर्शन भी पढ़ते हैं। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंतर्गत विकास और अनुप्रयोग, रोजमर्रा के जीवन और इसका प्रभाव, विज्ञान और प्रौद्योगिकी में जो है भारतीयों की उपलब्धियां, देशज रूप में प्रौद्योगिकियों का विकास और जो है नई प्रौद्योगिकियों का विकास, सूचना प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष, computer, robotics, nano technology, biotechnology, ये सारा सब कुछ ऋचा मैम आपको पढ़ाएंगी। वहीं बौद्धिक बौद्धिक संपदा अधिकार जिसको आईपीआर कहते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, इससे संबंधित विषयों के जो है संबंध में जागरूकता और डिजिटल अधिकार, पर्यावरण सुरक्षा, पर्यावरण तंत्र, वन्य जीव का संरक्षण, जैव विविधता, पर्यावरण प्रदूषण और गिरावट, वहीं पर्यावरणीय प्रभाव और मूल्यांकन, ये आपको आलोक सर जो है इन्वायरमेंटल इकोलॉजी पढ़ाएंगे। एक गैर पारंपरिक सुरक्षा चुनौती और आपदा प्रबंधन, आपदा न्यूनीकरण प्रबंधन, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा की चुनौतियां, परमाणु प्रसार, जो परमाणु प्रसार से संबंधित जो मुद्दे हैं, जो ट्रीटीज हैं, ये सारा सब कुछ ऋचा मैम पढ़ाएंगी। उग्रवाद के कारण जो प्रसार है, संचार, नेटवर्क, मीडिया और सोशल नेटवर्किंग की जो भूमिका है, ये सारा सब कुछ। इसके बाद इंटरनल सिक्योरिटी आता है, जो आंतरिक सुरक्षा, और इसमें से इंटरनल सिक्योरिटी, मनी लॉन्ड्रिंग, मानव तस्करी जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, ये आपको थर्ड पेपर में ही पढ़ना है। भारत की आंतरिक सुरक्षा और चुनौतियां, आतंकवाद, भ्रष्टाचार, उग्रवाद और संगठित जो अपराध हैं। भारत में सुरक्षा बलों में जैसे कि उच्च रक्षा।
सर भाई राहिल, मैंने आपको बताया तो कि आप बिल्कुल कर सकते हैं, समुद्र के पानी को पीने लायक बना सकते हैं। देखो आपको मैं बता दूं कि स... मैं इसे थोड़ा सा डिस्कस कर लूं एक मिनट, फिर मैं आपको बताता हूं कि क्या है और हम उसमें से क्या समस्या आती है। उत्तर प्रदेश की जो है अर्थव्यवस्था का विशिष्ट ज्ञान, राज्य बजट, यूपी स्पेशल जो इकोनॉमी है वो हमें पढ़ना है इसके अंतर्गत। देखो भैया राहिल, होता क्या है कि जो समुद्र का पानी होता है उसकी सैलिनिटी, उसमें लवणता बहुत अधिक होती है, उसमें सैलिनिटी बहुत अधिक होती है, इस वजह से वो पानी पीने योग्य नहीं होता है। अब अगर आपके पास जो है ऐसी टेक्नोलॉजी है कि आप जो है उस सेलाइन वाटर को, सैलिनिटी जो है उसको कम करके तो आप उस पानी को पीने योग्य बना सकते हैं। मेन यहाँ बात सैलिनिटी की है। अब आप सैलिनिटी देखो, हमारे पास बहुत सारा जो मिडिल ईस्ट का कंट्री है इस सेलाइन वाटर को जो है प्योर वाटर में, पीने योग्य पानी में वो चेंज करता है, बदलता है, पर इसमें जो खर्चे हैं वो बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। अब भाई जिनके पास ये पानी पीने लायक है ही नहीं है तो उनके पास कोई विकल्प नहीं है, तो उनके पास विकल्प नहीं है तो उनके पास एक ही विकल्प है, तो उनकी मजबूरी है वो इसको हर हाल में जो है समुद्र के पानी को प्योरीफाई कर, करके और उसी को यूज करेंगे। हमारे पास अभी जो है बहुत सारे विकल्प, मतलब बहुत सारे विकल्प तो नहीं है, लेकिन अगर हम लगातार आधाधुंध पानी का जो है दुरुपयोग करते रहे तो देखिएगा आने वाले समय में जो है ना पानी का बहुत बड़ा क्राइसिस होगा, बहुत बड़ा क्राइसिस होगा। और मैं जहाँ तक मैं जानता हूँ या मैंने ऑब्जर्व किया है, मैंने तीस साल की उम्र में तो मैंने एक देखा कि मेरे यहाँ झरने थे, और झरने जो है जब मैं छोटा होता था तो मैं नदी जाता था, उन झरनों पे मतलब नहाता, सारा सब कुछ। आज वो झरने पता नहीं कि कहाँ पर थे। तो इतना बड़ा चेंजेस, मतलब ये बहुत बड़े लेवल पे मत जाओ, बड़े लेवल पे तो बहुत बड़ा चेंजेस हो रहा है एनवायरनमेंट पे जो है पर्यावरण पे, लेकिन छोटे लेवल पे देख लो। एक दूसरा बात मैं बताऊं कि मेरा जो ननिहाल है वो एमपी में पड़ता है, और वहाँ पर वो एक तरीके से चारों तरफ से जो है, मतलब तीन तरफ से कह लो, चार तरफ से मत कहो, जो है उससे घिरा हुआ है, पर्वतों से, पहाड़ों से घिरा हुआ है। ये मान उसका ओपन एरिया है। तो यहाँ से एक नदी बहती थी इधर को, वो नदी जो है सिर्फ आजकल अब बहती है नहीं, वो जो है बारह माह बहती थी, बारह माह नदी थी, और वो अब जो है यहाँ से बह रही है। दूसरा, हमें थोड़ा सा एक चीज़ और ध्यान रखना पड़ेगा। देखो किसान भाइयों के प्रति जो है मेरी हमेशा से संवेदनाएं रही हैं, ठीक है, और उनके कंसर्न रहे हैं उनकी इशूज़ को लेकर के, लेकिन ये सरकार का काम है कि हमारे किसान भाइयों को ये बताए कि भाई जिस क्षेत्र में पानी की जितनी उपलब्धता है उसको ध्यान में रखकर उनके क्रॉपिंग पैटर्न पर जो है सरकार फोकस करे। पर हमारे यहाँ सरकार का मतलब पता है, आप जानते ही हैं कि क्या है सरकार का मतलब, कि जो है काम करे अगला, बने रहो पगला, और इसी वजह से सब लोग सरकारी नौकरी की ओर दौड़ रहे होते हैं।
सरकार अगर कोई चीज़ स्टार्ट भी करती है, कोई प्लान भी करती है, मैं आपको कितने ऐसी जो है योजनाएँ बता दूँ, सिर्फ मैंने आज तक जो है भारत में, मतलब प्रॉपर मैं बता रहा हूँ कि जितनी भी योजनाएँ देखी हैं उनमें से सफल सिर्फ दो योजना देखी है। एक तो मनरेगा की, हालाँकि इसमें बहुत लंबे लेवल पर मनरेगा की योजना में भी बहुत जो है फर्जीवाड़ा होता है, और एक स्कीम आई थी जो है जनधन योजना। जनधन योजना जो कि बहुत सफलतम योजनाओं में से एक रही है। बाकी भारत की योजनाएँ जैसे कि आप देखें तो प्रॉपर ये आ, कागजी दस्तावेजों में टेक्निकली ठीक है योजनाएँ सफल हुई हैं, लेकिन आप जमीनी लेवल पर देखेंगे तो उनका बहुत ज़्यादा जो है प्रॉफिट नहीं हुआ है। जैसे हर घर जल, मोदी जी का आपने सुना ही होगा, लेकिन आप अगर कोई बच्चा ग्रामीण एरिया से होगा तो नल तो आपके घर पहुँच गया है पर जल नहीं पहुँचा है और ना ही पहुंचेगा। बिजली वाला, बिजली के खंभे तो लग गए हैं लेकिन उन खंभों पे इंतजार होता है कि आएगी आएगी आएगी। ये वही इंतजार, ये ये बिजली का इंतजार ठीक वैसा इंतजार है कि जब 80 के दशक में जो हिंदी फिल्मों में जो नायक होता था वो महबूबा का इंतजार करता करता वो जो है मायूस हो जाता था। तो आज 21वीं शताब्दी के इस एरा में बिजली भी ठीक वैसी है। मैं प्रॉपर शहरों की बात कर रहा हूँ, गाँव का तो मत ही पूछो। मैं गाँव इसलिए नहीं जाता क्योंकि बिजली नहीं आती है। काहे कि मच्छर जो है ना, दो दिन अगर आप रुक भी जाओगे ना तो सोने नहीं देते हैं। मैं गांव भी नहीं जाता, मेरा गांव, गांव में घर है, सब है, पर मैं गांव नहीं जाता। और हम इक्कीसवीं शताब्दी के, देखो हम कहते हैं कि हम विश्व गुरु और ये सारी चीज़ें ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन आप जो है चाइना या अमेरिका के साथ ऐसे कॉम्पीट करेंगे, हम्म, बताएं। तो एक बहुत सारी जो हैं इशूज हैं, उन इशूज को हम क्लासेस में डिस्कस करेंगे। और चलो, तो ये आपने देखा। अब चौथा पेपर आ जाता है एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड। और जब आप बहुत करप्ट होने लगे ना, तो यूपीएससी को सबसे पहले यूपीएससी ने ईजाद किया। होता क्या था कि देखो इंटरव्यू होता था और इंटरव्यू में आ, आधा घंटा का, 45 मिनट का, बहुत हुआ तो एक घंटे का इंटरव्यू चला। तो बहुत बच्चे मैनिपुलेट कर जाते थे, मैनिपुलेट कर देते थे। वो दिखाते थे कि आप बहुत इथिकल हैं। जो व्यक्तित्व का टेस्ट, जो पर्सनैलिटी का टेस्ट होता था, बहुत सारी ऐसी जो है करप्ट प्रैक्टिसेस से जुड़े सिविल सर्वेंट निकले। तो फिर यूपीएससी को लगा कि भाई ऐसे काम नहीं चलेगा। देखो यूपीएससी पहले ऐसा लगा, तब वो एथिक्स इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड लेके आया, फिर यूपीपीसीएस ने उसको अडॉप्ट कर लिया। तो अब देखो क्या है कि एक चीज मैं बता दूं, आप खुद ही सोचिएगा। आप जैसे ये पेपर क्या है, ये पेपर आपके अंदर क्या चल रहा है, आप क्या सोच रहे हैं, आप किसके बारे में कैसी सोच रखते हैं, ये वही आपसे लिखवा के लेता है। पहले पूछा जाता था, अभी पूछा जाता है, पर अब ये लिखवा के लेता है। अब मान लो कि आप किसी व्यक्ति के प्रति पूर्वाग्रही हैं, फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के तौर पे समझो कि आप किसी वर्ग के प्रति पूर्वाग्रही हैं और केस स्टडी में उस वर्ग के व्यक्ति का उदाहरण दे दिया गया, तो आप पूर्वाग्रही हैं तो आप उस वहां पर भी अपनी केस स्टडी में पूर्वाग्रह आपका झलक जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पर एक बढ़िया, एक बेहतर जो है सिविल सर्वेंट की जांच की जाने के लिए एथिक्स इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड जोड़ा गया। देखो, अगर यूपीएससी या यूपीपीसीएस क्वालिफाई करना है तो सबसे पहले उसकी डिमांड को समझो। देखो भैया, यूपीपीसीएस या यूपीएससी एक सामान्य व्यक्ति ही तैयारी करता है और सामान्य व्यक्ति ही क्वालिफाई करता है। देखो, अंबानी के बेटवा को तो यूपीएससी का तैयारी नहीं करना है, अपर अपर क्लास वाले भी बहुत रेयर एंड रेयरेस्ट तैयारी करते हैं, नहीं वो भी नहीं करते। मिडिल क्लास वालों को जरूरत होती है तो मिडिल क्लास वाले यूपीएससी यूपीपीसीएस का जो है तैयारी करते हैं। और कहीं ना कहीं हमारे भारत में, इस देश में कि ये हमारे जो है स्टेटस सिंबल का हिस्सा भी है। अच्छा, बच्चा सिविल सर्वेंट है, बच्चे का 35 लाख का पैकेज है, बढ़िया किसी मल्टीनेशनल कंपनी में एज अ सीईओ वर्क कर रहा है, और बच्चे पूछा अच्छा प्राइवेट है, लेकिन बच्चा का सैलरी यहाँ पर साठ ही हजार है, चवालीस सौ ग्रेड पे मान लो मिल रहा है, पर बच्चा अगर मान लो कि सिविल सर्वेंट है, अच्छा सिविल सर्वेंट है, तो ये जो हमारा समाज जो है एक सामाजिक स्टेटस का हिस्सा भी बन जाता है, समझे? तो सबसे पहले मैं ये बोल रहा था कि भाई यूपीएससी की जब तक आप डिमांड ही नहीं समझोगे तो उसे फुलफिल नहीं कर पाओगे। आप अगर खुद सोचो, मैं कुछ चीजें बहुत नॉर्मल, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर क्या मैं कर सकता हूं, मैं क्या कर सकती हूं। मैं आपको बता बता दूं कि हर एक व्यक्ति अगर चाह ले, ठान ले, तो आप यूपीएससी यूपीपीसीएस कर सकते हो, क्वालिफाई कर सकते हो। वो कैसे? अच्छा एक चीज बताओ, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि उसको अगर बहुत योग्य व्यक्ति चाहिए था, यूपीएससी को बहुत योग्य व्यक्ति चाहिए था, मतलब बहुत किसी सब्जेक्ट में एक्सपर्ट चाहिए था, तो भैया जो मैसाचुसेट्स से पीएचडी कर रहे हैं उन व्यक्तियों को लेके कलेक्टर बना देता। हालांकि वैसा स्टार्ट थोड़ा बहुत करा है, ऐसी बात नहीं है जो लेटरल एंट्री के थ्रू, लेकिन ये पूरी तरीके से नहीं हुआ। तो इसका मतलब कि उसकी डिमांड क्या है कि आपको हर एक चीज में एक सामान्य समझ होनी चाहिए। आपको एक कोऑर्डिनेटर के तौर पे, आपको एक जो है कोऑर्डिनेटर के तौर पे क्या किया जा रहा है, अपॉइंट किया जा रहा है। आपको सरकार की नीतियों और जनता के बीच कोऑर्डिनेट करना है। तो जब आप यूपीएससी की डिमांड को समझोगे तो उसको फुलफिल कर पाना आसान रहेगा।
और आप पूरे सिलेबस में देखें, मैं आपको कहूँगा कि आप ये सिलेबस का जब मैं पीपीटी जो है आपको पीडीएफ रूप तौर पे मैं आपको व्हाट्सएप नंबर पे भेज दूँगा, मुझे हाई भेज दीजिएगा, आज ग्रुप बना लूँगा, एक ग्रुप बना दूँगा, तो वहाँ पर आप इस पूरे सिलेबस को ये कोशिश करिएगा खुद से कि मेंस के सिलेबस को कम से कम जो है आप ढाई से तीन हजार छोटे-छोटे जो है पॉइंट में बांट लेना है। और जब आप ऐसा करेंगे तो आपको एक, एक बड़े लेवल पे एक समझ हो जाएगी कि अच्छा क्या पूछा जा रहा है, क्या इसकी डिमांड है, क्यों पूछा जा रहा है। जैसे कि मैंने बताया कि फोर्थ पेपर का क्या प्रयोजन था, क्यों भैया लाया गया, अरे इसके पीछे कोई कारण तो है ना। तो मैंने बताया कि एक टाइम था खूब जो है करप्ट प्रैक्टिसेस देखने को मिली, तो लगा कि अच्छा जो व्यक्ति पहले से ही देखो जब तक बने नहीं होते हैं, यूपीएससी क्वालिफाई नहीं किए होते हैं ना, तब तक तो जब इंटरव्यू देने जाते हैं तो आपको लगता है कि आप जो है अगर सिलेक्शन हो जाए तो मतलब दुनिया के सबसे बढ़िया ईमानदार अधिकारी होंगे। लेकिन जिस दिन से सिलेक्शन हो जाता है ना तो ताऊ के क्या है इरादे बदल जाते हैं और ताऊ का चाल ढाल भी बदल जाता है। जिन दोस्तों से आप जो है सौ सौ रुपया मांग करके चाय पकोड़े करते थे, अब उन दो, दोस्तों से जो है सीधा मुंह बात नहीं करते हैं। काहे, भगवान तो हो नहीं गए हो। तो यूपीएससी या यूपीपीसीएस इन्हीं चीजों में ये जो आपका एथिक्स इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड आया ना, इन्हीं चीजों में जो आप कौन हो, आपको कैसा बनना है, यूपीएससी की डिमांड क्या है, आप जो है पब्लिक को कैसे न्याय दे पाओगे, यही सारा सब कुछ है एक्चुअली। ठीक है, तो एथिक्स इंटीग्रिटी के अंदर जो आपका यूपीएससी का सिलेबस है उसमें सेम एज वैसा ही है। आप इसमें आप देख सकते हैं लोक प्रशासन, ईमानदारी, ये सारी चीज है। निबंध में आप देख सकते हैं निबंध के प्रश्न पत्र में तीन खंड होते हैं। निबंध एक एसे का पेपर होता है यूपीपीसीएस में भी, इसमें तीन खंड होते हैं और उम्मीदवारों को प्रत्येक खंड में एक विषय का, प्रत्येक खंड में एक सेक्शन में एक विषय का चयन करना होता है और उन्हें प्रत्येक विषय पर 700 शब्दों में एक निबंध लिखना होता है। और तीन खंडों में जो है निबंध के विषय में, मतलब ये तीन सिंपल से समझो कि 2100 वर्ड में लगभग लगभग लिखना पड़ता है। तो पहला जो खंड होगा वो साहित्य और संस्कृति से संबंधित या सामाजिक क्षेत्र से संबंधित या राजनीतिक क्षेत्र से संबंधित जो है पूछा जाएगा। जो एसे होगा उसका मतलब जो टाइटल या उसका जो है आ, मतलब विषय होगा। दूसरा जो एसे होगा वो विज्ञान और विज्ञान से पूछा जा सकता है, भाई पर्यावरण और प्रौद्योगिकी से, science and environment and technology से, आर्थिक क्षेत्र से, इकोनॉमी से और कृषि उद्योग और व्यापार से दूसरा एसे हो सकता है। तीसरा होगा राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से, प्राकृतिक आपदाओं से, भूस्खलन, भूकंप और जल प्रलय, सूखा या राष्ट्रीय विकास कार्यक्रम। मतलब तीन एसे पूछना है और तीन एसे के इतने ऐसे विषय हैं। जब आपको ये पहले से पता है तो आसानी से कर ही सकते हो ना। ये एसे में पूछा जाएगा आपको मेंस के अंतर्गत।
फिर एक सामान्य हिंदी का पेपर होता है, इसमें दिए गए गद्य एक होता है तो गद्य खंड का अवबोध और प्रश्नोत्तर होंगे। संप्रेषण वाला जो गद्य होगा, एक पैसेज होगा, उसको पढ़ के देना होता है। संप्रेषण, फिर सरकारी और अर्ध सरकारी पत्र लेखन, इसमें से जो है ये मैं करवाऊंगा, परेशान नहीं होना है। तार लेखन, कार्यालय, आदेश अधिसूचना, परिपत्र, शब्द ज्ञान और प्रयोग, उपसर्ग और प्रत्यय प्रयोग, विलोम शब्द, शब्द समूह के लिए शब्द, वर्तनी और वाक्य शुद्धि, लोकोक्ति, मुहावरा, ये पूछा जाएगा। तो ये आपका कंप्लीट सिलेबस यूपीपीसीएस का हो गया। मेरी कल से यूपीपीसीएस की जो क्लास हमारी चार बजे से फोर पीएम पर एंशियंट हिस्ट्री से स्टार्ट करेंगे। और मेरा कोई भी सब्जेक्ट पढ़ाने का बड़ा सिंपल और वैज्ञानिक तरीका है, साधारण और वैज्ञानिक तरीका। मैं एंशियंट हिस्ट्री को भी बहुत वैज्ञानिक तरीके से, बहुत इसको जो है आकर्षक तौर से इसको आकर्षक बना करके आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। ठीक है, अगर कोई बच्चा यहाँ कुछ पूछना चाहता है इस कोर्स के बारे में, विषय के बारे में, आप जो बच्चा यूपीपीसीएस का प्रिपरेशन करना चाहता है हमारे साथ, ये नंबर है। मैं आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाने जा रहा हूँ, 9555031427, ये नंबर है, आप हमसे जुड़ सकते हैं। हमारी जो है तीन क्लासेस पैरेलल इसकी चलेंगी। आप जितना फास्ट कर सकते हैं क्लासेस को उतना करें। इसके साथ साथ आपको मैटर यानी किताबें क्या क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है। देखो यूपीपीसीएस या फिर यूपीएससी में एक सबसे महत्वपूर्ण बात ये जानने जरूरी हो गई है कि आजकल क्या छोड़ना है। अगर आपको ये पता चल गया कि क्या पढ़ना है तो आप आसानी से कर पाओगे। बहुत सारा मैटर इधर उधर सब जो है गुड़ गोबर हो गया है। लोगों बच्चों को यही नहीं पता है, कोई आ, जो है टॉपर आके ये बता देता है कि ये पढ़ना है। देखो हर एक व्यक्ति की जो है अपनी अपनी क्षमताएं अलग अलग होती हैं। मैंने देखा कि टॉपर ने देखा आप आ, हिंदी साहित्य कर रहे थे, टॉपर का जो है ज्योग्राफी ऑप्शनल रहा, और टॉपर का आपने एक घंटे का इंटरव्यू देखा, आपका मन बदल गया, कुछ दिन आप हिंदी साहित्य पढ़ने लगे। नहीं नहीं नहीं, मेरा तो एक भैया मानना है कि जब तक आपका इंटरव्यू ना छप जाए या आपका इंटरव्यू ना आ जाए, जब तक दूसरे का इंटरव्यू मत ही देखो। क्यों? क्योंकि उसकी अपनी जो है क्षमताएं अलग थी, उसका अपना माहौल अलग था, उसके अपने तौर तरीके अलग रहे होंगे। क्या आपको एक घंटे में वो चीज़ें समराइज कर देगा? आप कितना बेहतर कर सकते हो, आपके पास संसाधन कितने हैं, उन संसाधनों का कितना उपयोग कर, कर सकते हो, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा। आप अपना मुझे एक बहुमूल्य कीमती समय दे दें। हमारा यूपीएससी का भी बैच चल रहा है, यूपीपीसीएस का भी बैच स्टार्ट हो रहा है। मैं आपसे ज़्यादा नहीं 18 माह मांगता हूं, बस जो बोलूं वो करे। मैं आपका क्वालिफाई करके जो है दिखलाऊंगा, लेकिन जो बोलूंगा वो करना पड़ेगा। मैं आपको जो है चाँद लाने को तो नहीं ही कहूँगा और ना ही सूरज की रोशनी को रोकने को कहूँगा। मैं तो बहुत सिंपल और साधारण तरीके से जो है आ, आपसे बात करूँगा और चीज़ों को बताऊँगा। और हम डे टू टू, और एक चीज़ पढ़ने का तरीका आप जो है एक दिन लिख लेते हैं वैसा तरीका नहीं, आपकी ये जो रणनीति ये डे टू डे होनी चाहिए। और दूसरा, यूपीएससी या यूपीपीसीएस ये आंसर राइटिंग का ही खेल है और ये कोई ही नहीं करवाता है। सबका फोकस पढ़ लो पढ़ लो, ये पढ़ लो, वो पढ़ लो, ये किताबें पढ़ लो, वो किताबें पढ़ लो। तो भैया इतना छोटा सा टाइम है। जो बच्चा स्मार्ट होता है, आपने देखा पहले अटेम्प्ट में आके निकाल के ले गया, दूसरे अटेम्प्ट में ले गया। कुछ लोग तो पाँच साल से, सात साल से, दस साल से भी लगे हुए हैं। काहे पता है? हुँ? क्योंकि जो है ना एक रणनीति ही नहीं रही है। तो सबसे जो ज़रूरी बात है रणनीति की। खैर कोई बच्चा अगर कुछ पूछना चाहे तो पूछ सकता है, मैं सभी को एक एक बच्चे को जो है आंसर करूंगा। आपको टाइम है, पूछिए। कोई भी बच्चा अगर कुछ पूछना चाहे। पक्का किसी को कुछ नहीं पूछना है? ये हमारा नंबर है, ये हमारी फ़ी है और ऐप पर हमारे जाइएगा वटनी राइस पे, हमारा ये कोर्स प्रॉपर जो है आपको लाइव मिल जाएगा। ठीक है, तो ये क्लास जो है हम यहीं तक रखते हैं। होपफुली है किसी को कुछ पूछना नहीं है। अगर कोई पूछना होगा किसी को तो मैं यहाँ पर एक बार और नंबर मेंशन कर देता हूँ, 9555031427। आप हमसे डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं, बीच में किसी भी प्रकार का कोई जो है एग्जीक्यूटिव नहीं, आप डायरेक्ट टीचर से कनेक्ट कीजिए। ठीक है, तो थैंक यू वेरी मच, फिर मिलते हैं हम। और बाकी यूपीएससी का हमारा जो सोसाइटी वाला पोर्शन है वो चलेगा। अतीत में किए गए, अतीत में मतलब हमने पास्ट में, अतीत में किए गए मानव प्रयास की एक अनुक्रमिक कथा है। सिंपल सा अगर कोई व्यक्ति पूछे कि इतिहास क्या है तो आप बोलो कि भाई जो अतीत में इतिहास बताना है ना, अतीत मतलब पास्ट में किए गए मानव प्रयास।
किए गए जो मानव प्रयास हैं, किए गए मानव प्रयास की एक अनुक्रमिक कथा है, एक सीक्वेंशियल ऑर्डर है, एक अनुक्रमिक कथा है। अब इतिहास के जरूरी अंग क्या हैं, क्या-क्या जरूरी है? एक मानव प्रयास होना चाहिए, सभ्य युग, अतीत, इन सभी घटनाओं का एक अनुक्रमिक जो है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर होना चाहिए, वही इतिहास है। भाई इतिहास को जानने के स्रोत क्या-क्या हो सकते हैं? इतिहास के जानने के स्रोत होते हैं, तो इतिहास के जानने के क्या-क्या स्रोत हो सकते हैं? देखो भैया, एक इतिहास के पुरातात्विक स्रोत होते हैं, एक जानने के लिए एक साहित्यिक स्रोत होते हैं, एक जो आर्कियोलॉजिकल जो सोर्सेस होते हैं और एक लिटरेचर जो है लिटरेचर सोर्सेस होते हैं। हम देखेंगे कि ये जो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस हैं, ये जो तो इसके अंतर्गत जो है अभिलेख, स्मारक, सिक्के, मूर्तियां, चित्रकला, मोहरें, हम डिटेल में पढ़ेंगे, बस परेशान होने की जरूरत नहीं है। बस ये जानो कि आर्कियोलॉजिकल जो सोर्सेस होते क्या हैं, हम इन्हें कैसे जानते हैं या हम इनको कैसे फाइंड करते हैं। तो देखो भैया, किसी देश या स्थान का इतिहास अगर हमें जानना है तो उस आ, मतलब उसके इतिहास को जानने के लिए तथा उसके उचित विश्लेषण में पुरातात्विक साक्ष्यों और स्रोतों की एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। हम बिना पुरातात्विक स्रोतों के हम सही से इतिहास को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, इतिहास को नहीं जान सकते। चलो, आपने कई बार सुना होगा कि भाई साहित्यिक स्रोत, अगर आपने सुना होगा कि फला चीज के साहित्यिक स्रोत उपलब्ध हैं, लेकिन मान लो कि जैसे साहित्यिक स्रोत नहीं है तो उसके जानने के क्या स्रोत हो सकते हैं? भाई अगर मोहर मिल जाए, चित्रकला मिल जाए या फिर कोई मूर्ति वगैरह मिल जाए, तो हम इस आधार पर इतिहास को जान सकते हैं कि नहीं जान सकते हैं। ऐसे उदाहरण के तौर पे समझो कि जैसे अभी हम आगे पढ़ेंगे स्टोन एज है, या फिर जो आ, स्टोन एज में हमारे पास कोई लिपि वगैरह नहीं है, कोई स्क्रिप्ट नहीं मिली है, तो हम कैसे उसको इतिहास को समझ पाते हैं कि भाई कैसे हम टाइम पीरियड का पता लगा पाते हैं? तो उसको जानने के लिए पुरातात्विक साक्ष्यों का सहारा लेना पड़ता है। इसका पुरातात्विक साक्ष्यों का सहारा लेना पड़ता है। अब इन पुरातात्विक साक्ष्यों के अंतर्गत अभिलेख हो गया, सिक्के हो गए, स्मारक हो गए, भवन हो गई, मूर्तियां हो गई, मोहरे हो गए, बर्तन हो गए, ये सब कुछ शामिल किए जाते हैं। अधिकांश पुरातात्विक साक्ष्य प्राचीन टीलों यानी जो माउंट्स होते हैं तो उनकी खुदाई से प्राप्त हुए हैं। आप देखो कि ज्यादातर जो ये पुरातात्विक साक्ष्य हैं, जो माउंट जो टीला है तो उस टीलों से प्राप्त हुए हैं, खुदाई हुई तो उन टीलों से प्राप्त हुए हैं। टीले का मतलब क्या है? अब देखें, सामान्यतः देखा होगा कि भाई ये मान लो कि समतलीय धरती है, तो धरती में जो है मतलब धरती की सतह के थोड़ा सा उभरा हुआ भाग होता है, जैसे ये मान लो उभरा हुआ भाग है, तो अगर इसे खोदेंगे तो हो सकता है कि आपको नीचे जो निचले स्तर पर जो है बस्तियों के अवशेष मिल जाएं। तो ये कई प्रकार के हो सकते हैं, ये जो है कई प्रकार के टीले हो सकते हैं, जैसे कि भाई एकल सांस्कृतिक हो सकता है कहीं हो, कहीं इसको बहु मुख्य सांस्कृतिक के तौर पे, बहु सांस्कृतिक के तौर पे, मतलब जो टीले हैं, जैसे ऐसा समझो कि मान लो कि कोई यहाँ पर लोग रहने आए, कुछ ऐसा हुआ कि अब यहाँ लोग नहीं रह गए, या फिर मान लो कि भूकंप आ गया या सुनामी आ गई, जलजला आ गया, कुछ साल बाद फिर वापस दोबारा लोग यहाँ पर रहने आए और फिर वैसा हुआ, फिर फिर कुछ साल बाद यहाँ पर रहने आए, तो आप देखोगे कि तीन लेयर का इतिहास यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो बहुसांस्कृतिक इतिहास जो है जानने को मिल सकता है। तो आप ये जो है टीलों से भी जान सकते हैं। हम टीलों की जब खुदाई किए हैं, मतलब ज्यादातर हमें जो पुरातात्विक साक्ष्य जो है टीलों की खुदाई के तदुपरांत मिले हैं। अब प्राचीन टीले या स्मारक का उत्खनन करके जो वहां से वस्तुएं प्राप्त करी जाती हैं, जो वहां पर कलाकृतियों प्राप्त करी जाती हैं, तो इनके एक आधार पर क्रमिक ऐतिहासिक विश्लेषण करना, इसी को हम जो है आर्कियोलॉजी कहते हैं या पुरातत्व विज्ञान कहते हैं। जब आप यूपीपीसीएस में उसका पेट क्वेश्चन है, देखो हमारा यहाँ पर जो है, मैं आपको कल की क्लास में बताया था कि हमारा यहाँ पर जो डिस्कशन यूपीएससी में आपने देखा होगा कि हम जो है फैक्ट पर बहुत कम फोकस करते हैं, हम कॉन्सेप्ट पर फोकस करते हैं। पर यूपीपीसीएस के अंतर्गत हमारी ये क्लास है, हमारा ये बैच आज से स्टार्ट हुआ है, तो यूपीपीसीएस के अंतर्गत हम फैक्ट कॉन्सेप्ट के साथ साथ बराबर जो है फैक्ट को भी लेते आगे बढ़ेंगे। तो आपसे जब आप घटना चक्र सॉल्व करोगे तो आपको यहाँ पर एक आइडिया लगेगा, पता चलेगा, यहाँ पर एहसास होगा कि आप देखेंगे कि पूछ ही लेगा कि पुरातत्व विज्ञान क्या है। पहला क्वेश्चन यहीं से होता है, घटना चक्र का उठा के देख, देखिएगा। तो भैया आपको सिंपल बताना है कि प्राचीन जो टीले हैं या स्मारक हैं, तो उनका उत्खनन करके वहां से जो प्राप्त वस्तुओं या फिर कलाकृतियों के आधार पर जो क्रमिक ऐतिहासिक विश्लेषण करना ही जो है पुरातत्व विज्ञान है। इसी को इंग्लिश में आर्कियोलॉजी कहते हैं, इसी को इंग्लिश में आर्कियोलॉजी कहते हैं। यहां तक बताओ, मैंने जो एक सिंपल सा आपको कुछ चीज बताई, अगर यहां तक कोई भी डाउट हो तो पूछ लो, मैं जब तक आपके क्वेश्चन ले लेता हूं। हेलो ज्योति, ज्योति राघव, मोहम्मद साहब, संदीप कुमार, हेलो, ठीक है। ज्योति राघव, अगर आप कुछ पूछना चाहती हैं तो पूछिए। ज्योति राघव, मैं आप सभी के क्वेश्चन देख रहा हूं। देखो थोड़ा सा वेट किया करें, अगर मैं जैसे तुरंत फास्ट रिप्लाई ना कर पाया करूं तो थोड़ा वेट किया करें आप, ओके। यहाँ तक होपफुली आपको किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं है, ठीक है। इसके आगे देखो भैया, देखो जो अब हम अभिलेख पे चलते हैं। सबसे पहले जो अभिलेख है, ये प्राचीन भारत के अधिकांश अभिलेख पाषाण, शिलाओं, स्तंभों, तामपत्रों, दीवारों, प्रतिमाओं इस पर उत्कीर्ण किए गए हैं। देखो भैया होता क्या था, आज जैसे पेन किताब तो नहीं था। जब आज जैसे पेन किताब नहीं था उस समय भी राजा लोग रहते थे। तो अगर राजा लोगों को, और मोबाइल नहीं था, ठीक है, ट्विटर भी नहीं था कि आज जो है ट्विटर में आप डाल दो और पूरे देश में जो है कोई भी अगर चीज आप वो करना चाहते हो तो पूरे देश में फैल गई, ना न्यूज चैनल थे। अब अगर राजा कोई चाहता है कि भैया अगर अपनी प्रजा पे कर लगा लगाना है, या राजा कोई नियम बनाना बना के और अपनी प्रजा तक पहुंचाना चाहता है, तो होता क्या था कि जो पत्थर की शिला है या फिर जो मोटी मोटी जो पत्थर की दीवारें हैं या जो स्तंभ जो पिलर होते थे, इन पर राजा लोग गुदवा दिया करते थे। इन्हीं को अभिलेख कहा जाता है। साधारण भाषा में मैंने आपकी भाषा में बताया, आपसे कोई पूछे कि अभिलेख क्या है तो आप बताना कि भैया जो पहले जो राजा लोग होते थे तो पहले इस तरह का कॉपी किताब पेन एज सच नहीं चलता था, कोई ट्विटर स्वीटर नहीं चलता था। तो राजा लोग अपनी जनता तक पहुंचने के लिए करते क्या थे कि जो आ, मतलब जो बड़ा मान लो पत्थर है, जैसे चौराहे में पत्थर है तो चौराहे में पत्थर में गुदवा दिया अपना जो आदेश है, तो जो लोग वहां से निकलेंगे तो पढ़ते हुए उसको क्या है निकलेंगे और धीरे धीरे वो फैल जाएगा, है ना। तो इसको क्या है अभिलेख कहा गया। अब सबसे प्राचीन अभिलेखों में अगर हम बात करें तो मध्य एशिया के, देखो ये थोड़ा सा बस मैं आपको समराइज करने का प्रयास कर रहा हूं, बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, परेशान नहीं होना है, पूरा नोट्स मिलेगा। और ये जो कुछ चीजें हैं वो बाद में आ, मैं जो मतलब हमारी इसी जो एंशिएंट की क्लास होगी आगे भी मैं बहुत आगे एक्सप्लेन करूंगा डिटेल में। लेकिन बस हम ये देखते हैं कि भाई कुछ जो प्राचीन अभिलेख जो खासकर हम देखें देखने को मिले या पाए गए, तो मध्य एशिया के बोगजकोई से प्राप्त एक अभिलेख है, बहुत प्राचीन अभिलेख। और इस पर जो मध्य एशिया का जो बोगजकोई का अभिलेख है, इस पर वैदिक देवता, जो वैदिक पीरियड में आप देखोगे आगे हम पढ़ेंगे, तो वैदिक पीरियड में जो वैदिक देवता हैं, तो वैदिक देवता का यहाँ पर उल्लेख किया गया है। यहाँ पर जो एक देवता होते हैं इंद्र, यहाँ पर एक देवता होते हैं वरुण, और यहाँ पर एक देवता होते हैं मित्र। तो इन तीनों का जो बोगजकोई का अभिलेख है, यहाँ पर जो है नासत्य का नाम भी मिलता है, तो यहाँ पर जो है इनका उल्लेख किया गया है। इसमें ऋग्वेद की जो है तिथि ज्ञात करने में मदद मिलती है कि ऋग्वेद का जो है टाइम क्या है, उसका टाइम पीरियड क्या है, इससे पता चलता है।
अब इसमें एक चीज और कि भाई भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख, अगर हम भारत की बात करें, ये तो मैंने बोगसकोई का अभिलेख आपको मध्य एशिया से बता दिया, लेकिन भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख देखोगे तो अशोक के हैं, जो कि ये 300 ईस्वी के आसपास के लगभग हैं अशोक के जो अभिलेख हैं। और डी आर भंडारकर नामक एक जो है हिस्टोरियन रहे हैं, तो इन्होंने केवल अभिलेखों के आधार पर ही जो है अशोक के इतिहास को लिखने में एक सफल प्रयास किया। मतलब इनका जो अभिलेख मिले तो उन्हीं को एक टाइम पीरियड सीक्वेंस ऑर्डर में रख करके इतिहास को समझने का प्रयास किया। एक और सबसे महत्वपूर्ण बात, और ये जो है बीपीएससी या यूपीपीसीएस या जितने भी one day sorry state civil service के एग्जाम हैं, अधिकतर आप क्रॉस करिएगा, क्रॉस चेक कीजिएगा, कई बार पूछा गया है कि अशोक के अभिलेख किस किस जो है लिपि में थे। सबसे महत्वपूर्ण बात कि अशोक के अभिलेख जो हैं चार लिपियों में थे। ब्राह्मी लिपि नंबर एक, नंबर दूसरा खरोष्टी, नंबर तीसरा यूनानी और चौथा आरामाई। चार लिपियों में अशोक के अभिलेख मिलते हैं। मास्की, गुर्जरा, गिट्टूर, उदयगोलम, यहाँ से प्राप्त अभिलेखों में जो अशोक के नाम का स्पष्ट उल्लेख मिलता है और अन्य अभिलेखों में उन्हीं को देवा नाम प्रिय कहा गया है। ये तो आपने अभिलेखों के बारे में जान लिया। यहाँ तक होपफुली किसी भी बच्चा को कोई डाउट नहीं होगा। अब हम आते हैं स्मारक और सिक्को, स्मारक और भवनों के बारे में। जरा स्मारक और भवन को देख लेते हैं। स्मारक और भवन क्या होते हैं? देखो भैया, स्मारक और भवनों से जनता की आध्यात्मिकता, धर्मनिष्ठा, उसके डेवलपमेंट, इन सभी का ज्ञान होता है। अब हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई से जो भवन मिले हैं, इनका टाइम पीरियड आज से करीब जो है 5000 या 5500 साल पुराना माना जाता है। जो टाइम पीरियड जब से हड़प्पा की देखोगे तो 2350 से 1750 बीसी माना जाता है, और आज 2000 साल हो गए और करीब जो है 2300 साल पहले, तो लगभग 5000 साल हो, मतलब हो गए। तो हड़प्पा सभ्यता 5000 साल पुरानी सभ्यता है और नवीन शोध तो इसको और ज्यादा पुरानी, जो अभी रिसेंट के जो शोध हुए हैं, रिसर्च हुए हैं, इसको 8000 साल पुराना मानते हैं। तो वहाँ पर जो भवन मिले हैं उसके आधार पर आपने देखा होगा हम वहाँ के इतिहास की, सॉरी उसके अर्थव्यवस्था की, उसकी राजनीतिक जो है कड़ी की, इन सारी चीजों का पता लगाते हैं। वहीं अतरंजी खेड़ा आदि से जो है खुदाइयों से पता चलता है कि देश में जो लोहे का प्रयोग है हड़प्पा के टाइम पीरियड पे नहीं हुआ था।
और लोहे का प्रयोग सामान्यतः देश में करीब 1000 बीसी के आसपास जो है माना जाता है। अब प्राचीन काल में भारत में जो है भारी संख्या में मंदिरों का निर्माण हुआ और इसके अवशेष भी जो है बिखरे तौर पे पूरे देश में लगभग लगभग मिलते हैं। तो ये आपके क्या हो गए भैया, स्मारक हो गए। अब आती है बात हमारी सिक्कों पर कि सिक्के क्या होते हैं। एक मिनट, किसी का क्वेश्चन तो नहीं है ना? यूपीएससी के लिए भी है क्या ये क्लास? जी हाँ ज्योति, यूपीएससी के लिए भी है ये क्लास। यूपीपीसीएस और यूपीएससी दोनों के लिए मोर देन सफिशिएंट है ये क्लास। हम यूपीपीसीएस का ये बैच स्टार्ट किया है तो यूपीपीसीएस बैच के लिए हम क्या करेंगे कि उसमें जो है फैक्ट का बहुत ज़्यादा बम्बारमेंट, ठीक ठाक बम्बारमेंट होता है, तो हम फैक्ट को बताते हुए आगे बढ़ेंगे। हमारा यूपीएससी वाला जो बैच है, मैं आपको बता दूं तो यूपीएससी वाले बैच में हमारी क्लासेस सेपरेटली चल रही हैं, बट ये यूपीपीसीएस का बैच है तो ये ऐसा नहीं कि यूपीएससी के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि यूपीपीसीएस के लिए, बट हमारा इसका जो ओरिएंटेशन होगा क्लास का वो यूपीपीसीएस के अकॉर्डिंगली होगा। हम अब इस सिक्के में नजर डालना है कि भैया ये सिक्के क्या होते हैं। अगर हम सिक्कों को देखें तो आप सिक्कों से पाओगे कि इससे भी हम जो है प्राचीन इतिहास को जानने में एक मदद ले सकते हैं। अब अभिलेख, स्मारक और भवन के अतिरिक्त जो राजा लोग हुआ करते थे, जो बड़े-बड़े प्राचीन राजा थे, वो क्या करते थे, सिक्कों को ढलवाते थे। अब भाई सिक्कों को ढलवाओगे तो भैया सिक्कों में आपने देखा होगा प्राचीन जब आपको सिक्के मिलते हैं या फिर कोई भी आप सिक्के मिलते हैं तो कहीं किसी में कबूतर का चित्र है, किसी में बरगद का चित्र है, कभी किसी राजा की रानी का चित्र है। तो हम इससे क्या पता करते हैं, इससे दो चीज का पता चलता है। एक तो भैया जो सिक्का बनाया गया तो उसमें हो सकता है हम डेट मेंशन कर दिए हों, तो एक हम इतिहास के हम डेट को आइडेंटिफाई करने में इन सिक्के की मदद ले सकते हैं। दूसरा तो ये कि हम उस समय के इतिहास में अगर मान लो कि जैसे कि बरगद का चिन्ह है किसी सिक्के में, तो हम ये अंदाजा लगाएंगे कि हो सकता है कि ये जो है ये राजा नेचरिज्म को फॉलो करता रहा हो। या मान लो कि सरस्वती देवी का चिन्ह है उनके सिक्के में, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि हो सकता है कि ये राजा में यहाँ जो है सरस्वती देवी सर्वोच्च रही हो, है ना। तो हम सिक्कों के आधार पर भी इसका पता लगाते हैं। अब साधारणतया हम देखेंगे सामान्यतया तो करीब 206 बीसी में, बीसी एडी अभी समझा दूंगा, बीसी मतलब देखो सिंपल सा समझो, ये हालांकि मुझे पहले ही बता देना चाहिए, बीसी और एडी में आप जानते हैं क्या डिफरेंस होता है?
देखो बीसी, देखो ज़ीरो जो है, एक बीसी मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट, मतलब ईसा मसीह के जन्म से पहले। तो ईसा मसीह का जन्म जो है ज़ीरो पे माना जाता है, इससे पहले का टाइम बीसी और इसके बाद का टाइम एडी। हिंदी में इसको ईसा पूर्व कहते हैं। तो इस इनका टाइम, इनके जन्म का टाइम ज़ीरो मान लो माना जाता है। तो इनके जो पहले का टाइम है वो बीसी बिफोर क्राइस्ट कहा जाएगा, ईसा मसीह के जन्म से पहले। इसी वजह से ईसा पूर्व आप हिंदी में लिखते हैं। अब ये जो है ईसवी मतलब ईसा के जन्म के बाद, तो ये एक दो तीन ऐसे चलता था और ये उल्टा चलता था कि जैसे पांच चार तीन दो एक ज़ीरो, ये ऐसे चलता था, समझे। तो ये बीसी और एडी है। तो साधारणतया 206 ईसा पूर्व से लेकर के 300 ईसा पूर्व तक के भारतीय इतिहास का ज्ञान हमें जो है मुख्य तौर से मुद्राओं की सहायता से ही मिलता है। इतने महत्वपूर्ण मुद्राएँ हो सकती हैं। और कुछ प्राप्त मुद्राओं में जो तिथियाँ उकेरी गई हैं, तिथियाँ खुदी हुई हैं, जिससे हम कालक्रम का निर्धारण कर पाते हैं, जिससे हम कालक्रम का निर्धारण कर पाते हैं। आपको मैं बता दूँ कि पुराने सिक्के जो हैं, तांबे के, चांदी के, सोने के, सीसा के, धातु के, ये सिक्के बने हुआ होते थे। प्राचीनतम सिक्कों में देखो आज जैसे कि आप देखो सिक्के की ढलाई मैं बता दूँ कि आज चार जगह से होती है सिक्के की ढलाई, ठीक है। आप मुझे बताइएगा कमेंट में कि प्रेजेंट टाइम में सिक्कों की ढलाई कहां-कहां चार जगह होती है। इकोनॉमी वाली क्लास में मैं पढ़ाऊँगा वहाँ पर, लेकिन आप मुझे अगर किसी बच्चे को पता हो तो कमेंट करके बताइएगा। और हरेक जो है जहाँ पे ढलाई होती है, जहाँ पर मिंट, जो मिंट होता है, तो उसका एक स्पेशल चिन्ह है। आप सिक्के पर देखेंगे तो उस पर एक स्पेशल चिन्ह जो है होता है, कहीं कल जो है स्टार लाइक होता है, कहीं पर जो है कमल का टाइप होता है, उसका एक मतलब एक आइडेंटिफिकेशन का चिन्ह होता है। खैर हम क्या बोल रहे थे कि सिक्के, अच्छा मैं कुछ और बताने जा रहा था, भूल गया, अभी दिमाग से उतर गया। अब हाँ नहीं उतरा, आप समझ में आ गया। देखो पहले आज जैसे मतलब ढाला जाता है प्रॉपर, उसका जो है ढालने का एक सांचा होता है, पहले ऐसा नहीं होता था। होता क्या था कि आप जो है धातु को गर्म करो और ठोकर मार मार कर जो है उसको काट करके एक सांचे में डाल करके ढाला नहीं जाता था, बल्कि एक सांचे के बराबर उसको काट दिया जाता था। तो भैया आहत किया जाता था, ठोका जाता था, तो इनको आहत सिक्के कहा गया। इन्हीं को पंचमार्क सिक्के भी कहा जाता है, इन्हीं को पंचमार्क सिक्के या आहत सिक्के भी कहा जाता है। तो कोई भी पूछेगा कि आहत सिक्के या पंचमार्क सिक्के क्या हैं और हम सिक्कों से अपने इतिहास को कैसे पता लगाते हैं, तो क्या आप आसानी से बता सकोगे?
बिल्कुल ज्योति राघव, ये क्लास कंटिन्यू होगी और डेली जो है हमारी क्लास जो है चार बजे चलेगी, आप परेशान ना हो। ये जो पंच मार्क या आहत सिक्के हैं, इन सिक्कों पर आपने देखा कि कहीं मछली बना है, कहीं सांड बना है, कहीं हाथी बना है, कहीं चाँद बना है, ये चिन्ह बने होते थे। इन सिक्कों के चिन्हों के चिन्हों के माध्यम से हम उस समय के जो है, उस समय के जो राजा का धर्म का भी पता लगा सकते थे, समझे। अब सर्वाधिक सिक्के जो हैं वो मौर्योत्तर काल में बने थे, जो कि मुख्यतया जो है शीशे के, चांदी के, तांबे के, सोने के थे। और सातवाहनों ने जो शीशे, गुप्त शासकों ने सोने के जो है सर्वाधिक सिक्के जारी किए थे। तो आपने सिक्कों का भी इतिहास देख लिया। यहाँ तक उम्मीद करता हूं किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं होगा। अच्छा, यूपीपीसीएस और एक होशियार है, तो मैंने बताया ना फैक्ट से बहुत क्वेश्चन पूछता है। तो जो सिक्कों का जो अध्ययन है, सिक्कों के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। लिख देता हूं, है ना, न्यूमिस्मेटिक्स, न्यूमिस्मेटिक्स, न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। तब जो सिक्कों का जो अध्ययन किया जाता है, इसके अध्ययन को हम न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। और ये नोट्स परेशान मत होना, मैं आपको एक हैंड रिटन नोट्स प्रॉपर भेजूंगा। एक आपको जो है आ, हम हमारे कोर्स में हैंड रिटन नोट्स और आपको जो आ, मतलब रिवीजन करने के लिए ये भी मैं आपको जो है पीपीटी को पीडीएफ में कन्वर्ट करके आपको ये भी भिजवा दूंगा, ऐप पर अपलोड करवा दूंगा, या फिर जो मेरा व्हाट्सअप नंबर है आप वहां पर मुझे कर दीजिएगा तो मैं डेली वहां पर भी भेज दूंगा। इससे क्या होगा कि एग्जाम से पहले आपको जो है रिवीजन करने के लिए सबसे बेहतर रहेगा, क्योंकि आपको फिर पूरा किताब नहीं खंगालना पड़ेगा। हैंड रिटन नोट्स भी उपलब्ध करवाऊंगा और जो है एक पूरा आपको बुक, स्टैंडर्ड बुक भी उपलब्ध करवाऊंगा। अब हम आते हैं मूर्तियों पर। हमने देखा अभिलेखों के बारे में, स्मारक के बारे में, सिक्कों के बारे में, अब मूर्तियों पर आते हैं। प्राचीन भारतीय इतिहास में मूर्तियों का जो निर्माण है वो कुषाण काल से शुरू होता है। मतलब कुषाण जो पीरियड है कुषाण काल से होता है। कुषाण कालीन जो है मूर्तियों पर ये जो विदेशों का प्रभाव देखने को मिलता है, जबकि हमारी जो देसी मूर्तियां हैं, जो मथुरा कला, ये पूरी तरीके से स्वदेशी है। आपसे यही पूछा जा सकता है कि प्राचीन काल में सबसे पहले मूर्तियां कब बनी, तो आपको बताना है कुषाण कालीन मूर्तियां हैं, और ये जो मूर्तियां हैं तो इन पे जो है विदेशों का प्रभाव देखा जाता है, विदेशिक प्रभाव देखने को मिलता है। कुषाणों के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, मूर्तियों के बारे में, लेकिन हमें जो प्राचीन इतिहास के जो जानने के स्रोत हैं तो हम इसको थोड़ा-थोड़ा समराइज कर, करते हुए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वन चित्रकला पर आते हैं। अब जो चित्रकला है ये अजंता के चित्रों में मनोभावों की एक सुंदर झलक बनाई गई है।
और इस चित्रकला में देखा, देखोगे कि माता और शिशु का, एक मनासन राजकुमारी का, ये ऐसे चित्र देखने को मिलते हैं। अब ये गुप्त काल की जो है कलात्मक उन्नति का यहाँ पर पूर्ण आभास होता है, गुप्ता पीरियड के भी चित्र यहाँ पर मिलते हैं। साथ ही साथ बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र, और ये सबसे ज्यादा प्रसिद्ध चित्र है जो कि ये अजंता में है। तो हम चित्र के माध्यम से भी उस समय के धर्म, दर्शन, उसकी फिलॉसफी, इसका पता करते हैं। ठीक है, अब आते हैं मोहरों पर। ये जो मोहरें हैं ये अवशेषों से प्राप्त मोहरों से प्राचीन भारत के इतिहास लिखने में बहुत हेल्प होती है, बहुत सहायता मिलती है। देखो मोहरों का जो है आ, मतलब कई उपयोग थे। अब मोहरों में व्यापारिक जो है, धार्मिक, आर्थिक, इन सभी जीवन के बारे में पता चलता है। मोहरों में भी जो है पहले क्या होता था, लोग जो है आपने अभी तक देखा होगा लोग मोहर पहनते थे, है ना। मोहर जो है धर्म को जानने का भी एक माध्यम हो सकता था। व्यापारिक में, व्यापार में हम मोहर को यूज किया करते थे, मोहर से बदलते थे। आपको जब मैं हड़प्पा सिविलाइजेशन पढ़ाऊंगा तो मैं बताऊंगा कि भाई जो है कई ऐसे जो पत्तम हैं जहां पर जो है मोहरें मिली हैं, तो इससे हम अंदाजा लगाएंगे कि हमारा जो हड़प्पा के टाइम पे व्यापार होता था। तो भाई अगर पत्तनम के जो मान लो पत्तनम उसे हम बोलते हैं, जैसे कि जहां पर जैसे लोथल है, लोथल क्या था, गोदीवाड़ा था। यहाँ पर कहा जाता है, हो सकता है जो हम विदेशों से जो है हड़प्पा के टाइम पे जो व्यापार करते थे तो हम जो नाव वगैरह यहीं पर रुकती थी। तो यहाँ पर अगर मुहर वोहर मिलती है तो इससे क्या अंदाजा लगाया जा सकता है कि व्यापार में हम जो है मोहरों का प्रयोग करते रहे होंगे, इससे पता चलता है भैया। अब हड़प्पा मोहनजोदड़ो से, मोहनजोदड़ो और बसाड़ से प्राप्त जो है मिट्टी की मोहरों के बने धार्मिक प्रतीकों प्रतीकों और उनके धार्मिक जो है अवस्थितियों का भी ज्ञान होता है। तो ये है मोहरें। अब आप बताओ किसी भी बच्चा को अगर कोई पूछ लेगा कि भाई आप पुरातात्विक स्रोतों के बारे में बताएं, अगर आपको लिखने को भी कह दिया जाए मेंस में तो क्या आप आसानी से लिख सकोगे? कोई बच्चा ऐसा है जो आ, किसी को डाउट हो, अभिलेख किसे कहते हैं, स्मारक किसे कहते हैं, सिक्के किसे कहते हैं, मूर्तियां किसे कहते हैं, चित्रकला क्या है, मोहरे क्या है, अगर कोई पूछ ले कि प्राचीन इतिहास के जानने, प्राचीन इतिहास में पुरातात्विक स्रोतों का कितना महत्व है और इसके बारे में आप लिखें तो क्या लिख पाओगे? जल्दी से आंसर करें, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चा लोग डरो मत, आप पूछो, देखो मैं पढ़ाने के लिए ही हूं, अगर आप डरोगे ना तो फिर कुछ होने वाला नहीं है, तो डरना नहीं है प्लीज। आप अगर हजार बार पूछोगे तो मैं हजार बार बताऊंगा, लेकिन अगर डरोगे तो फिर इससे कुछ नहीं निकलने वाला है, ठीक है।
मैं बस आधा मिनट आपको टाइम दे रहा हूं, किसी को भी अगर कुछ पूछना चाहता है कोई भी बच्चा तो पूछे। अच्छा, अभिलेखों को एक चीज और ध्यान रखिएगा, जो अभिलेख हैं, सिक्कों को तो मैंने बताया कि जो है आ, मतलब सिक्कों को आ, अगर हमें सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है। अब अभिलेख सिक्कों से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और इसके अध्ययन को पुरालेख शास्त्र या एपिग्राफी कहते हैं। क्या कहते हैं? एपिग्राफी कहते हैं। तो ये भी ध्यान रखिएगा। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको जो है यूपीपीसीएस दो चीजों में कंफ्यूज करेगा यहाँ पे। एक जो कहेगा कि जो है अभिलेख और मतलब जो अभिलेखों के अध्ययन के अध्ययन को हम कहते हैं पुरालेख शास्त्र, या लिख देगा एपिग्राफी। दूसरा लिख देगा पेलियोग्राफी। तो पेलियोग्राफी क्या है कि अभिलेख और दूसरे पुराने जो दस्तावेज की प्राचीन तिथि के अध्ययन को, उनकी तिथियों के अध्ययन को हम पेलियोग्राफी कहते हैं। तो कंफ्यूज मत होना, अगर अभिलेखों की हम तिथि का स्टडी करें तो पेलियोग्राफी है, और अगर हम अभिलेखों का स्टडी करें तो एपिग्राफी है। ये प्लीज लिख लेना कोने में, रफ एक प्रॉपर बना लो, एक नोट्स बना लो, ये जरूरत पड़ेगी क्योंकि यहां से कई बार क्वेश्चन पूछे हैं कि एपिग्राफी, पेलियोग्राफी, और फिर आपको लगेगा कि अच्छा सर ने तो बताया ही नहीं था। तो एपिग्राफी जब हम अभिलेख का अध्ययन करें, अब हम अभिलेख के डेट का आइडेंटिफाई या उसके डेट का अध्ययन करने का प्रयास कर रहे हैं तो ये पेलियोग्राफी कहलाएगा। क्या कहलाएगा? पेलियोग्राफी कहलाएगा। ठीक है। अब अभिलेख मैंने आपको बताया कि जो आरंभिक अभिलेख है वो प्राकृतिक भाषा में है, ठीक है, इसके बाद जो है सांस्कृतिक भाषा में मिलते हैं। इन सारी चीजों को हमने देख लिया है, पढ़ लिया है। आपसे यहाँ पर हालांकि जब मैं अशोक को पढ़ाऊंगा तो बहुत डिटेल में कवर करूंगा, लेकिन एक चीज और मैं अभिलेखों के बारे में थोड़ा सा बता दूं। देखो ब्राह्मी लिपि जो है, जो अशोक के अधिकतर जो शिलालेख है वो ब्राह्मी लिपि में है, ज्यादातर जो शिलालेख है, आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे ज्यादा जो शिलालेख तो ज्यादातर ब्राह्मी लिपि में है। और ये जो ब्राह्मी लिपि है ये जो है बाएं से दाएं लिखी जाती थी। बाएं से दाएं का मतलब आपने देखा होगा कि हम जो क्या करते हैं, जैसे कि मान लो हिंदी लिखते हैं तो ऐसे लिखते हैं ना, तो आपका ये क्या हो गया, ये राइट हो गया और ये लेफ्ट हो गया। तो ये जो है मतलब ब्राह्मी लिपि है, ये लेफ्ट टू राइट लिखी जाती थी। लेकिन वहीं जो खरोष्टी लिपि है ये भी पूछा जाता है, तो ये जो राइट टू लेफ्ट लिखी जाती थी, तो उनके अभिलेख खरोष्टी में भी मिलते हैं, तो कहां से राइट टू लेफ्ट लिखी जाती थी। यहाँ पे मैं लिख देता हूं, थोड़ा बहुत कंफ्यूज ना हो, ये ब्राह्मी लेफ्ट टू राइट और खरोष्टी, क्योंकि दोनों में उनके अभिलेख पाए गए हैं ना, एक खरोष्टी, ठीक है, ये राइट टू लेफ्ट। और यूनानी और अरामाइक लिपि जो है, यूनानी और अरामाइक लिपि, इसके भी मतलब अभिलेख जो हैं प्रॉपर पाए गए हैं।
अब जो यूनानी और अरामाइक की बात करें तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जो है अशोक के अभिलेख इसी लिपियों पर जो है पाए गए हैं। ओके, इसके बाद जो हमारे कुछ प्रमुख अभिलेख हैं, ये सारी चीज़ जो हैं, जैसे हमारी क्लास आगे बढ़ेगी वहाँ पर मैं बताऊँगा। यहाँ पर बस मैं आपको डिस्कस ये करना चाह रहा हूँ कि आप जो है प्राचीन भारत इतिहास के जानने के स्रोत जान जाएँ। बाकी जो हाथी गुम्फा अभिलेख है, ऐहोल अभिलेख है, कौन सा शासक था, इसके पीछे का कारण क्या था, उसने फलाव अभिलेख में क्या गुदवाया था, हम डिटेल में अपनी क्लासेस में पढ़ेंगे आगे की क्लासेस में कि भाई जूनागढ़ का अभिलेख क्या है जो कि रुद्रदामन का है, प्रयाग प्रशस्ति का अभिलेख क्या है, समुद्रगुप्त क्या मैसेज प्रयाग प्रशस्ति के अभिलेख में देखना देना चाह रहे थे, मंदसौर का अभिलेख क्या है जो कि मालवा नरेश यशो यशोवर्मन का है, ग्वालियर का अभिलेख आपने सुना होगा जो कि प्रतिहार नरेश का, प्रतिहार नरेश भोज का अभिलेख है। इन सारे अभिलेखों के बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। आगे मैं आपको जो मेहरौली स्तंभ लेखों के बारे में, जो स्तंभ लेख हैं उनके भी बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर नहीं, यहाँ पर तो हम सिर्फ जो है इतिहास के जानने के स्रोतों के बारे में हमें डिस्कस करना है। यहाँ तक होपफुली किसी बच्चे को कोई डाउट नहीं है। अब हम आते हैं साहित्यिक स्रोत। अब भैया साहित्यिक का मतलब कि हमारे पास देखो साहित्यिक मतलब लिखी हुई चीजें मिल रही हैं। अब लिखी हुई चीजें अगर हमें मिल रही हैं, मतलब लिखी गई हैं, तो अब इतिहास को जानने में और आसानी रहेगी। और जब इतिहास को जानने में और आसानी रहेगी तो हम इसको जो है दो भागों में साहित्यिक स्रोतों को बांट लेंगे कि एक भारतीय साहित्य होगा और एक विदेशी साहित्य होगा। भारतीय साहित्य का मतलब अभी हम इसको भी कई भागों में बांटेंगे और विदेशी साहित्य सिंपल सा जानूं कि जो मतलब साहित्य जो मिलेगा, जो लिटरेचर मिलेगा, उसको हम सामान्यतः दो भागों में, एक हमारा जो है इंडियन लिटरेचर होगा, एक हमारा जो है एक्सटर्नल एक्सटर्नल लिटरेचर होगा। इंडियन लिटरेचर को हम अगेन तीन भागों में बांट लेंगे। तो थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं ना, ठीक देखेगा। आप क्वेश्चन पूछना किसी भी बच्चे को, अगर कोई क्वेश्चन यहाँ पर देख नहीं रहे हैं, क्वेश्चन पूछते जाना, परेशान मत होना। चलो अब भारतीय जो है साहित्य जो आप देख पा रहे हैं, भारतीय साहित्य, इसको तीन भागों में, एक तो धार्मिक साहित्य, एक धर्मनिरपेक्ष साहित्य और एक संगम साहित्य। धार्मिक साहित्य में जो धर्म से संबंधित चीजें हैं, जो जो धर्म ग्रंथों, उपनिषदों, आरण्यकों में लिखा गया है, ये सभी धार्मिक साहित्य हैं। सभी के बारे में डिस्कस करेंगे, परेशान नहीं होना। कुछ धर्मनिरपेक्ष साहित्य होंगे। धर्मनिरपेक्ष साहित्य का मतलब यहाँ पर ऑलरेडी हमने मेंशन किया है, तो देख ही लो आप।
देखो, जैसे धार्मिक साहित्य है तो भाई धार्मिक साहित्य में भाई ब्राह्मण साहित्य आ जाएगा, बौद्ध साहित्य आ जाएगा, जैन साहित्य आ जाएगा। ब्राह्मण साहित्य में हम वेद साहित्य पढ़ेंगे, ब्राह्मण जो है ब्राह्मण ग्रंथ पढ़ेंगे, आरण्यक पढ़ेंगे, उपनिषद पढ़ेंगे, वेदांग पढ़ेंगे, उपवेद पढ़ेंगे, षडदर्शन पढ़ेंगे, महाकाव्य पढ़ेंगे, पुराण पढ़ेंगे, स्मृति पढ़ेंगे, ये सभी ब्राह्मण साहित्य में। अब देखो, हमने धार्मिक साहित्य को भी तीन भागों में बांटा है, एक ब्राह्मण साहित्य, एक बौद्ध साहित्य, एक जैन साहित्य। तो ब्राह्मण साहित्य का आपने देखा होगा कि भाई वेद हैं, चार वेद हैं, फिर जो आरण्यक हैं, उपनिषद है, वेदांग है, उपवेद हैं, ये सभी ब्राह्मण साहित्य का हिस्सा है। फिर बौद्ध साहित्य में आपने सुना होगा सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, ये सभी बौद्ध साहित्य का हिस्सा है। जैन साहित्य के अंतर्गत हम जो है, जो उस समय जो जैन पीरियड के टाइम पे जो लिटरेचर लिखे गए, चाहे परिशिष्ट पर्वन या फिर भद्रबाहु चरित्र या भगवती सूत्र हो, इन सारी चीजों को हम डिटेल में देखेंगे। अब प्राचीन भारतीयों को लिपि का जो ज्ञान है करीब 2500 ईसा पूर्व में भी था। मतलब हम भारतीयों को या प्राचीन भारतीयों को, हमारे जो पूर्वज रहे हैं, उनको इस स्क्रिप्ट का, लिपि का ज्ञान करीब 2500 बीसी के आसपास, मतलब कि 2500 साल वो और 2000 साल ये, करीब 4500 साल पहले जो है उन्हें लिखने का ज्ञान हो गया था। परंतु हमारी प्राचीनतम जो उपलब्ध पांडुलिपियां हैं वो ईसा की चौथी सदी की हैं। मतलब जो हमें पांडुलिपियां जो मिली हुई हैं वो ईसा की चौथी सदी की हैं। और इसके पहले ही नहीं बल्कि ये मध्य एशिया से प्राप्त हुई हैं। भारत में जो पांडुलिपियां हैं वो भोजपत्रों, ताड़पत्रों, ये जो चौथी सदी की मैंने बताया सबसे प्राचीन, वो मध्य एशिया से मिली हैं। लेकिन भारत में बात करें तो ये जो पांडुलिपियां हैं, ये जो भोजपत्र, भोजपत्र क्या होता था, एक आ, मतलब मतलब देखो क्या होता था, जब मोटा कोई किसी चीज का पत्ता होता था या छाल होता था तो उसमें लिख देते थे, ताड़ पत्र हो गया तो इनमें लिखा जाता था। परंतु जो मध्य एशिया में, जहां भारत आ, मतलब मध्य एशिया आ, में जो है, जहां भारत से प्राकृत भाषा फैली है, भारत से ही प्राकृत भाषा का मतलब मध्य एशिया में एक ही है। हमें सबसे पहले, एक मिनट, हमें सबसे पहले जो है धार्मिक साहित्य पढ़ना है। तो एक बार देखना, भारतीय साहित्य को हमने तीन भागों में बांटा, तो चलते हैं धार्मिक साहित्य, और धार्मिक साहित्य में हमें चलना है वेद की ओर। भैया वेद जो हैं चार हैं, एक ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है, अथर्ववेद है। कितने? चार इसमें से आपके वेद हैं। इन चारों वेदों में से हम थोड़ा-थोड़ा सभी वेदों के बारे में जान लेते हैं। भाई वेदों के द्वारा प्राचीन आर्यों के, जो प्राचीन आर्य हैं, उनके सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक और राजनीतिक जीवन के बारे में डिटेल जानकारी मिलती है।
और ये जो है वेद, वैदिक पीरियड में, यानी वैदिक पीरियड कब माना जाता है, ये करीब आपका 1500 बीसी से ये करीब आपका 600 बीसी के आसपास माना जाता है। तो इस टाइम पीरियड में इन लिटरेचर को लिखा गया होगा, या मतलब इन लिटरेचर की जो है बात कही जाती है। तो वेदों के द्वारा जो है प्राचीन आर्यों का जो सामाजिक स्थिति है, आर्थिक स्थिति है, धार्मिक स्थिति है, राजनीतिक जीवन है, हम इन्हीं से जानकारी, इन्हीं से जो है जानकारी मिलती है। वेद को मैंने बताया कि ये चार वेद हैं संख्या में। सबसे पुराना है हमारा ऋग्वेद। थोड़ा थोड़ा बस जान लेते हैं, बहुत ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है आपको प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं। अच्छा, किसी का क्वेश्चन तो नहीं है, पहले क्वेश्चन ले लेते हैं। कोई बच्चा लो, किसी का कोई क्वेश्चन हो तो डरो मत, पूछ लो, मैं सभी को बताऊंगा। ज्योति, मोहम्मद साहब, मोहम्मद सादाब है, मोहम्मद साहब नहीं है, अभी देखा मोहम्मद सादाब है, है ना। कोई कभी कोई किसी का कोई डाउट है तो पूछ लें, और सभी बच्चों के साथ क्लास को प्रॉपर शेयर भी करना है। ये बहुत ही जो है वर्थफुल क्लास होने जा रही है। और जो बच्चा चाहता है कि यूपीपीसीएस या स्टेट सिविल सर्विस या यूपीएससी क्लियर करना चाहता है तो आप हमारे साथ जुड़िए प्रॉपर और हमें फॉलो करिए। हम गारंटी से आपका जो है ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करवाएंगे, लेकिन फॉलो करना पड़ेगा, कुछ इंस्ट्रक्शन होंगे। खैर चलो आगे बढ़ते हैं। ऋग्वेद, सबसे पहले हम ऋग्वेद के बारे में जान लेते हैं। ये जो है ऋग्वेद सबसे प्राचीनतम वेद है, सबसे प्राचीनतम वेद माना जाता है। यह ऐसा वेद है जो ऋचाओं में बद्ध है। ऋचा मतलब सॉन्ग बोलते हैं, तो ये ऋचाओं में बद्ध है, इसमें बहुत सारी ऋचाएं हैं। और ऋग्वेद में दस मंडल हैं। दस मंडल को सिंपल सा समझ लो चैप्टर। तो ऋग्वेद में जो है दस मंडल हैं। कहा जाता है पहला, सातवां, आठवां, नहीं आठवां, नौवां, दसवां, ये बाद में जोड़े गए। तो इसमें दस मंडल हैं, इसमें दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं और दस हजार पांच सौ अस्सी ऋचाएं सॉन्ग्स हैं। ठीक है, वेद को जो ये जो ऋग्वेद है, तो ऋग्वेद को पढ़ने वाला जो व्यक्ति, जो आ, जो पंडित हैं, इनको मतलब जो ऋषि, सिंपल से कह लो, जो ऋग्वेद को पढ़ने वाला जो ऋषि है, इसको हरोत कहा जाता है। हरोत, समझे? ऋग्वेद का पहला और दसवां मंडल।
ये अंत में जोड़ा गया। एक सबसे महत्वपूर्ण बात जो यूपी पीसीएस में कई बार पूछी गई और यह पूछी जाती है, ऋग्वेद का जो तीसरा मंडल है, यहाँ पर सूर्य देवता यानी जो सविता को समर्पित एक गायत्री मंत्र है। गायत्री मंत्र मुझे लगता है कि लगभग लगभग सभी बच्चों को आता होगा। तो जो गायत्री मंत्र है वो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सविता अर्थात सूर्य देवता को समर्पित है। नौवें मंडल में एक सोम देवता है, उनका उल्लेख किया गया है सोम देवता का। और दसवें मंडल में जो दसवां मंडल है बाद में जोड़ा गया है, ध्यान रखना। तो जो आप चातुर्वर्ण जो समाज है, चातुर्वर्ण जो आप वर्णा सिस्टम, तो वर्णा सिस्टम का इमरजेंस आपको सबसे पहले यहीं से ऋग्वेद के दसवें मंडल में देखने को मिलता है। जब आप कहते हो, यानी जो चातुर्वर्ण का मतलब कि भाई एक आदि आदि पुरुष हैं जो ब्रह्म हैं और ब्रह्म के मुख से ब्राह्मण पैदा हुए और जो है आ, उनकी भुजाओं से छत्री पैदा हुए, उनकी जंघा से वैश्य पैदा हुए और उनके फीट अर्थात पैरों से शूद्र पैदा हुए। तो ये चातुर्वर्ण व्यवस्था को जो है ये दसवें मंडल में ऋग्वेद के सबसे पहले उल्लेख मिलता है। और ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, दो इसमें से जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं तो दो, एक ऐतरेय और कौशिकी, ऋग्वेद के ये दोनों ब्राह्मण ग्रंथ हैं। अब यहाँ और एक सबसे महत्वपूर्ण बात, यूनाइटेड जो आपका यूनेस्को है यानी संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, इसके द्वारा ऋग्वेद को विश्व मतलब विश्व जो है मानव धरोहर के साहित्य में भी इसको शामिल किया गया है। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इससे ज्यादा आपको जो है यूपीपीसीएस या यूपीएससी के प्रीलिम्स में इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ये ध्यान रखिएगा। अगर किसी को लगे इससे ज्यादा भी कुछ पूछना है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको रिप्लाई कर देंगे। आपका दूसरा वेद, वेद आता है यजुर्वेद। ये जो यजुर्वेद है इसमें यज्ञों के जो नियम है, जो विधान है, इसका उल्लेख मिलता है। और यही वजह है, जब अब बताओ कि यज्ञ जब होगा तो उसके नियम वगैरह कैसे यज्ञ करना है, तो जब ये विधान नियम अगर इस वेद में मेंशन होंगे तो ये इसको क्या कहा जाएगा, कर्मकांडीय वेद। क्योंकि भैया कर्मकांड क्या है कि आप जो है यज्ञ कर रहे हो, ये सब कर्मकांड में तो आता है ना। तो अगर कर्मकांड मतलब जो नियम, जो यज्ञ करने के जो कर्मकांडी विधियां उसके नियम हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशन है, तो इसको क्या कहा जाएगा, कर्मकांडीय वेद। इसी वजह से कहीं कहीं जो है यूपीपीसीएस, खासकर एमपीपीसीएस बहुत यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि कर्मकांडीय वेद कौन सा है, तो यजुर्वेद। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यज्ञों के जो है करने के विधान, मंत्रों का उल्लेख मिलता है।
अब दूसरा आपको यहाँ से क्वेश्चन सोचना, मतलब कि भैया मंत्र जो हैं, आप देखोगे कि लिरिक टूटता नहीं है, नहीं टूटता है ना, सॉन्ग होता है। जब मतलब सॉन्ग में ही जो है लिरिक नहीं टूटती है, आपने देखा होगा एक जो तार, तारगम्यता जो है बनी रहती है। भैया कोई एक मान लो कि एक पैसेज होता है, एक स्टेंजा होता है, तो पैसेज में आप तो कहानी की तरह जो है पढ़ते हो, लेकिन स्टेंजा तो आप लय के साथ, एक सुर के साथ, सुरबद्ध के साथ क्या है गाते हो। तो जो यजुर्वेद में मैंने क्या बताया कि कर्मकांडीय वेद है, अर्थात इसमें से नियम कानून, इसमें तंत्र मंत्र हैं कि कैसे यज्ञ होगा, उसको मंत्रों को तो गा के कहा जाता है, पैरा में तो कहानियाँ सुनाई जाती हैं। तो इसका मतलब कि ये गद्य में ही होगा और पद्य में भी होगा। ये सही तरीका है याद रखने का, रटना नहीं है, ये कॉन्सेप्ट के साथ ध्यान रखो। आपसे कोई भी पूछ सकता है कि भाई यजुर्वेद जो है गद्य और पद्य दोनों में है, तो आप बोलोगे कि ऑब्वियसली इसमें कौन सी बड़ी बात है कि भैया अगर हम इसको जो है कर्मकांडी वेद कहते हैं, क्योंकि इसमें जो है कर्मकांड की सारी विधाएँ, नियम कानून, तंत्र मंत्र हैं, तो भैया जब मंत्र है तो इसको हम गाकर ही बोलते हैं, और गाकर बोलते हैं तो ऑब्वियस है कि भाई पद में तो होगा ही, स्टैंजा में तो होगा ही, पर गद्य में है। तो इस वजह से यजुर्वेद गद्य और पद दोनों में है। यजुर्वेद के दो भाग हैं, एक शुक्ल यजुर्वेद है, दूसरा कृष्ण यजुर्वेद है। मतलब यजुर्वेद के दो भाग, अगर रफ वफ लेके बैठे हो तो थोड़ा बहुत लिख लिया, समझे, तो ये ध्यान रखिएगा। और एक दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात कि कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद जो मैंने आपको उपवेद बताए, मतलब जो है इसके मतलब यजुर्वेद के दो भाग हैं, एक शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। जो शुक्ल यजुर्वेद है वो स्टैंजा में है, इसमें सभी सॉन्ग हैं, लेकिन जो कृष्ण यजुर्वेद है ये पैसेज भी है और सॉन्ग भी है। और यजुर्वेद के मंत्रों को उच्चारण करने वाला जो पुरोहित है, जो पंडित जी हैं, पुरोहित मतलब जो पढ़ रहे हैं, तो उनको क्या कहा जाएगा? अधर्व्यु कहा जाता है। अधर्व्यु लिख देता हूं यहां पर, अधर्व्यु कहा जाता है। और यजुर्वेद में जो यजुर्वेद है तो मंत्रों का उच्चारण करने वाले व्यक्ति को ही जो है अधर्व्यु कहा जाता है। और यजुर्वेद के प्रमुख उपनिषदों में इसके उपनिषद हैं, एक कठोपनिषद है, कठोपनिषद, ईसोप ईसोपनिषद है, और जो है श्वेतापरोपनिषद है, मैत्रायणी भी इसका एक उपनिषद है। हम आगे देखेंगे कि उपनिषद क्या होता है, परेशान नहीं होना, पहले हम के बारे में।
यजुर्वेद का सबसे महत्वपूर्ण बात कि जो अंतिम अध्याय है वो ईशावास्य उपनिषद है और इसका संबंध जो है आध्यात्मिक चिंतन से है, जो आध्यात्मिक चिंतन से। यजुर्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ भी हैं, एक शतपथ और दूसरा है तैत्तिरीय, तो ये भी ध्यान रखिएगा। यहाँ तक उम्मीद करता हूँ कि किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं होगा। मैं एक बार जो है आपके क्वेश्चन ले लेता हूँ, जरा पूछें, अगर किसी बच्चे का यहाँ तक कोई डाउट है तो पूछ लो, फिर हम इसके आगे बढ़ते हैं। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ये क्लास अपने जो दोस्तों के साथ शेयर करनी, टाइम थोड़ा सा लगेगा चलेगा, पर कुछ छोड़ेंगे नहीं, सारा सब कुछ बहुत डिटेल में। मैं कहता हूं कि एक बार क्लास देख लीजिएगा, नोट्स पढ़ लीजिएगा, फिर और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई जो है बहुत पढ़ने का जरूरत नहीं पड़ेगा, आसानी से क्वालिफाई कर पाओगे। और इसका हम जो है, जैसे हमारा ये चैप्टर समाप्त होगा ना, तो इसका हम प्रॉपर एक टेस्ट लेंगे। पहले तो हम टेस्ट जो है लाइव करवाएंगे पूरा, और फिर टेस्ट लेंगे। हमारा सिंपल सा देखो, जितना भी बच्चा इसमें से एडमिशन लेगा, हमारा सिंपल तरीका है कि हर हाल में उनको जो है क्वालिफाई करवा। तो जो एक पूरा प्रोसेस होता है कि पहले आप पढ़ाओ, फिर टेस्ट लो, फिर जहां कमी है उसको फाइंड करो, और फिर उसको जो है बच्चे को बताओ कि यहाँ यहाँ कमी है, आपका स्कोर कम है, कैसे नहीं बच्चा क्वालिफाई करेगा, उसका एक तरीका होना चाहिए। और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आप डरे नहीं, हमारी जो भी फैकल्टी है डायरेक्ट आप फैकल्टी से कांटेक्ट कर सकोगे, सभी का नंबर भी उपलब्ध करवाया जाएगा। और नेक्स्ट वन आपका जो है सामवेद पढ़ते हैं। यहाँ पर हम सामवेद क्या है, तीसरा हमारा है सामवेद का अर्थ है गान। सामवेद का मतलब होता है गान का होना। अब गान वही सॉन्ग, तो इसमें मुख्य जो है यज्ञों के अवसर पर जो है वही गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह है। तो अब दिमाग लगाओ कि किसमें होगा, गद्य में या पद्य में? भाई जब इसमें मंत्र हैं, मंत्रों का संग्रह है, और इसी को जो है भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। मैंने आपको बताया था कि यजुर्वेद में जो है नियम थे यज्ञों के, और इसमें मंत्र है। यज्ञ के अवसर पर और दूसरे अवसरों पर जो है मंत्र गाए जाते हैं, तो यहाँ पर मंत्र है। भारत का जो संगीत का जो सात सात स्वर सुने होंगे, हर एक व्यक्ति सारे गामा पादा नहीं, सॉरी कहा जाता है, इन जो सात स्वर हैं इसकी उत्पत्ति जो है आपको सामवेद से ही होती है। और सामवेद में करीब 1875, 1875, 1875 के आसपास क्या है, ऋचा है। अब सामवेद के मंत्रों को जो व्यक्ति गाता है उसको उद्गाता कहते हैं। मतलब जो सामवेद है इसके तो इसके मंत्रों को जो गाता है इसको क्या कहा जाता है, उद्गाता कहा जाता है, गाता। और इसमें जो है सूर्य स्तुति के मंत्र हैं, सूर्य की वंदना के मंत्र हैं। सामवेद की एक सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि ध्यान रखने योग्य है और यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, तो सामवेद में मूल रूप से निन्यानवे मंत्र हैं मूल रूप से, और शेष जो है ऋग्वेद से लिए गए हैं। मतलब ये ऋग्वेद का कॉपी है, लेकिन इसमें मूल जो है 99 जो है मूल मंत्र है, बाकी सब ऋग्वेद का है। सामवेद के दो उपनिषद हैं, एक छांदोग्य छांदोग्य उपनिषद है और जैमिनी है, जो कि ध्यान रखना है। सामवेद का जो ब्राह्मण ग्रंथ भी है, एक पंचविश ब्राह्मण है और एक षड्विश ब्राह्मण है, ठीक है। आपका अगला आता है अथर्ववेद, तो इरेज कर लेते हैं, थोड़ा सा आसान रहेगा, है ना। अथर्ववेद, भैया अथर्ववेद है, इसकी जो रचना है, एक ऋषि है अथर्वा या आंगिरस, आपने सुना होगा। अथर्ववेद की रचना किसने करी, कई बार पूछा गया, रफ वफ में हो तो लिख लेना। तो अथर्वा या जो है जो ऋषि यानी अंगिरस ऋषि या अथर्वा के द्वारा किया। सभी ग्रंथों के बाद में इसकी रचना करी जाती है, यानी लास्ट का अंतिम ये जो है ग्रंथ है, वेद है। इसमें करीब जो है 731 सूक्त हैं, 731 सूक्त हैं, 20 अध्याय हैं और 6000 के आसपास मंत्र हैं, 6000 के आसपास मंत्र हैं। ये कुछ नहीं पूछा जाएगा, तो पूछा क्या जाएगा, तो ध्यान रखना जो मैं अब बताने जा रहा हूं वो पूछा जाएगा। अथर्ववेद में ब्रह्म ज्ञान, धर्म, सत्यनिष्ठा, औषधि प्रयोग, रोग निवारण, जादू टोना, तंत्र मंत्र, इनके विषयों में जानकारी। मतलब देखो कि जो अथर्ववेद है, आप देखोगे स्टार्टिंग से वेदों की जो गूढ़ता है वो धीरे धीरे ढीली पड़ रही है, कमजोर पड़ रही है। ऋग्वेद जो है इसकी बहुत गूढ़ता है, लेकिन धीरे धीरे इनकी गूढ़ता ढीली हो रही है। और अथर्ववेद आते आते देखोगे कि जो सामाजिक जो नियम कानून है, जो समाज निष्ठा, जो एथिक्स है, वो सब अथर्ववेद में दी गई कि कैसे जीवन जीना है। कोई बीमार पड़ेगा तो इसमें दवा दर्पण की बात करी गई है, रोग निवारण की बात है।
जादू टोने की बात है, तंत्र मंत्र की बात है। तो जरा सोचो कि जब हम वैदिक पीरियड को पढ़ेंगे तो हम वैदिक पीरियड के जब हम धर्म दर्शन को पढ़ेंगे तो हम बोलेंगे कि जब अगर ये इस समय की रचना है या उसके बाद की भी रचना है तो इस समय का जो समाज है वो कर्मकांडीय समाज रहा होगा। वो समाज जादू टोना इन सारी चीजों पे भरोसा रखता रहा होगा। अथर्ववेद का एकमात्र जो ब्राह्मण है जिसको हम गोपथ कहते हैं, और अथर्ववेद के उपनिषदों में मुंडकोपनिषद, और आप बताएँ मुझे कमेंट करके कि मुंडकोपनिषद जो है कई बार पूछा गया है और ये सबसे महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है। मुंडकोपनिषद कोई बच्चा कमेंट करके बताए मुंडकोपनिषद के बारे में। तो अथर्ववेद के दो मतलब इसके उपनिषद हैं, मुंडकोपनिषद है, प्रश्नोपनिषद है और मांडव्योपनिषद है। ठीक है, आप जल्दी से इसको बताएँ। और इसमें सभा और समिति को जो है प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है, सभा और समिति। और इन चारों वेदों को हम संहिता यानी कोड कहा जाता है। ठीक है, चलो बताओ जल्दी से कि मुंडकोपनिषद क्यों महत्वपूर्ण है। कोई बच्चा ऐसा है जिसको पता हो कि मुंडकोपनिषद क्यों महत्वपूर्ण है? डरो नहीं, बताओ। चलो यहाँ तक बच्चों को मतलब बताना नहीं चाहेंगे, यहाँ तक जो है ठीक है। इसके बाद जो है हम आते हैं ब्राह्मण ग्रंथ, ब्राह्मण आरण्यक और उपनिषद साथ देख लेते हैं। वेद आपने जान गए, वेदों में होपफुली किसी भी बच्चे को जो है चारों वेदों में कोई डाउट नहीं है ना। अगर इसको ब्राह्मण आरण्यक उपनिषदों को अगर हमें कल पढ़ना है तो हम कल पढ़ लेंगे। एक बार जो है वेदों को थोड़ा सा मैं समराइज कर देता हूँ। वेद, उपवेद और उनकी जो है विशिष्ट विवरण देख लो। जो वेद हैं, ऋग्वेद चार वेद हैं, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ऋग्वेद का उपवेद आयुर्वेद है और इसमें चिकित्सा शास्त्र से संबंधित है, चिकित्सा शास्त्र की बात करी गई है। दूसरा भैया यजुर्वेद है, ये इसका उपवेद धनुर्वेद है और इसमें युद्ध कला की बात करी गई है। सामवेद जो कि गंधर्व वेद है और कला और संगीत की बात करी गई है, और अथर्ववेद जो है शिल्प वेद है, भवन निर्माण बात करी। इसमें सबसे जो महत्वपूर्ण बात है कि जो वैदिक मूल ग्रंथ का मतलब है, अर्थ है।
वो बाद में आप देखोगे कि ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, वेदांग, उपवेद, षडदर्शन, महाकाव्य, इन सभी में इनकी कमेंट्री की ही तरह जो है चीज़ें लिखी गई हैं। वेदांग आएँगे, वेदांगों के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, आरण्यक आएँगे, उपनिषद आएँगे। इन वेदों में आप देखोगे कि खासकर जैसे हम ऋग्वेद की बात करते हैं तो इनिशियल सबसे पुराना वेद है, लेकिन इसमें जो लास्ट में कुछ मंडल, पहला और दसवां मंडल जुड़ता है, ये कहा जाता है कि ये बाद का है। और इसी दसवें मंडल में मैं आपको बता दूँ कि जो चातुर्वर्ण व्यवस्था की बात करेंगे। खैर, यहाँ तक आज हम क्या करते हैं कि क्लास यहीं तक रखते हैं। किसी भी बच्चा को कोई डाउट है तो पूछेगा। अगली क्लास हमारी छः बजे रहेगी। Thank you very much. ये नंबर है मेरा nine five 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 zero three one four two seven. आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। यूपीपीसीएस का अभी हमारा ये बैच स्टार्ट हुआ है और आपने हमारे पढ़ाने के तरीके को इस मतलब देख ही लिया है। ये मैं आज से थोड़ा ना इस मतलब यहाँ पर हूँ, यूपीएससी का आप जानते ही हैं। इस अभिलेख क्या है, स्मारक क्या है, सिक्के क्या है, मूर्तियाँ क्या है, चित्रकला क्या है, सभी चीज़ों के बारे में बहुत डिटेल में डिस्कस किया था। हम जो है साहित्यिक स्रोत पे आ गए थे और साहित्यिक स्रोत के अंतर्गत अभी हम जो है भारतीय साहित्य को डिस्कस कर रहे थे और भारतीय साहित्य में हम जो है धार्मिक साहित्य या ब्राह्मण सॉरी धार्मिक साहित्य को डिस्कस कर रहे थे। मैंने आपको बताया था कि धार्मिक साहित्य को अगेन हम जो है तीन भागों में बांटते हैं। एक होता है ब्राह्मण साहित्य, एक होता है मतलब धार्मिक साहित्य के अंतर्गत हम तीन भागों में बांट सकते हैं, ब्राह्मण साहित्य, बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य। तो हम ब्राह्मण साहित्य पढ़ रहे थे, जैसे कि ब्राह्मण साहित्य के अंतर्गत हमने जो है वेदों को डिटेल, चारों वेदों को बहुत डिटेल से देख लिया था। हमें जो है ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, वेदांग, उपवेद, षडदर्शन, महाकाव्य, पुराण, इन सारी चीजों के बारे, स्मृति, इनके बारे में जो है डिस्कस करना है। होपफुली कल की क्लास में कोई डाउट नहीं होगा। अगर किसी भी बच्चे को कल की क्लास में डाउट होगा तो आप जो मैंने नंबर यहाँ पर मेंशन कर देता हूं अगेन nine five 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 zero three one four two seven. और सभी फैकल्टी का हमारे यहाँ ये स्पेशल प्रोविजन है, स्पेशल सुविधा है कि सभी फैकल्टी का नंबर जो है आपको उपलब्ध करवाया जाएगा। पूरी गाइडलाइन, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, मेंस की टेस्ट सीरीज जो है और मेंस के करीब हजार से ज़्यादा क्वेश्चन और प्रीलिम्स का जो है आपको घटना चक्र सारा सब कुछ कंप्लीट करवाया जाएगा। चलो, हम वेदास को पढ़ रहे थे, हमने चारों वेदास को पढ़ लिया था, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। अब हमें जो है ब्राह्मण या आरण्यक उपनिषदों के बारे में आगे बढ़ना था। देखो भैया, संहिता, संहिता इन जो है इन वेदों को मिला करके, ये जो चारों वेद हैं इनको मिला करके संहिता कहा गया, इनको मिला करके संहिता कहा गया।
ठीक है। अब सिंपल सा अगर आपको कोई पूछे कि ये क्या है एक्चुअल में, देखो किसी भी टाइम का, चाहे जैसे वेद हो या ब्राह्मण ग्रंथ हो या आरण्यक हो या फिर सूत्र पिटक हो या परिशिष्ट पर्वन हो, ये उस टाइम पीरियड का एक्चुअल में ये कोड ऑफ कंडक्ट है। कोड ऑफ का कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब कि भाई जो समाज है तो समाज को कंट्रोल करने की जरूरत पड़ती है और समाज के लिए जो है ताने बाने, मतलब उसके ताने बाने उसका माहौल ना बिगड़े तो एक ऐसा रूप दिया जाता है, एक आदर्श चीजें गठित की जाती हैं कि लोग उसके अनुरूप व्यवहार करें। तो हर एक टाइम पीरियड में आप देखेंगे कि जब वेदांत से हम ऋग यहाँ पर स्मृतियों तक आएंगे तो आप देखोगे कि चीजें बदलेंगी। जैसे कि ऋग्वेद में आप, मैंने बताया भी और पढ़ाऊंगा भी आगे कि ऋग्वेद में हमारा समाज जो है ये हमारा कर्म मूलक समाज होता है, जन्म मूलक समाज नहीं होता है। खास करके जैसे कि उसमें कई ऐसी चीजें मिलती हैं। जब हम देवी देवताओं की बात करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि भाई देवी देवताओं में लगभग समानता दिखती है, लेकिन जरूर इसमें से जैसे कि इंद्र का करीब 250 सूक्तों में जो है उल्लेख किया गया है, लेकिन फिर भी अगर हम सेपरेटली अगर देवताओं को पढ़ेंगे तो हाँ उसमें जो जो है जूनियरिटी सीनियरिटी टाइप कुछ ऐसा दिखता है, लेकिन अगर हम ये सभी को एक साथ रख के देखेंगे तो कहीं ना कहीं जो इक्वालिटी देखने, देखने को मिलती है। साथ में आप देखोगे कि वेदा जब हम वैदिक पीरियड में जो हमारा इनिशियल फेज होता है तो वहां पर जो सोसाइटी है, जो हमारा समाज है, वहां पर अभी जन्म मूलक समाज जो है ना होकर के कर्म मूलक समाज है कि आप जैसे कर्म करते हैं वैसे आपका जो है यानी जो हायरार्की है वो आपका चेंज होता रहता है। लेकिन आफ्टर ऑल जो है पोस्ट वैदिक या उसके बाद का टाइम देखोगे आप धीरे धीरे तो चीजें बदलने लगेंगी। तो हो सकता है कि समाज की या सोसाइटी की उस समय उसकी नीड हो, तब वो ऐसा जो है चीजों का गठन किया गया हो, और वही जो गठन है, चाहे आज का संविधान ले लो, हमारा संविधान आज की जरूरतों के अनुसार बनाया गया है ना, क्योंकि एक अरसे समय, बहुत अरसे से जो आपका 377 है वो एक तरीके से जो है मतलब उसको इलीगल माना जाता था, लेकिन आपने आप देखा तो बहुत ऐसी सारी हैं। अब जैसे कि आप आ, एक ये मंदिर जो साउथ इंडिया में एक मंदिर है सबरीमाला का मंदिर, तो हर एक टाइम पीरियड का एक जो है एक फेज होता है, चीजें जो है परिवर्तित होती रहती हैं, वो समय के अनुसार समाज के अनुसार चीजें बदलती रहती हैं। तो जैसे कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ये एज सच देखो उस समय का, उस टाइम पीरियड का एक सामाजिक जो है एक पुलिंदा है, ये नियम है, कानून है, संविधान है, समझे।
इन वेदों को, चारों वेदों को संहिता कहा गया है। अब संहिता के बाद ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद का स्थान आता है। मतलब जो संहिता के बाद पहले ये गठित हुए, फिर इसके बाद ब्राह्मण्स गठित होते हैं, आरण्यक और उपनिषदों का जो है स्थान आता है। फिर इसके बाद जो है उत्तर वैदिक कालीन समाज और संस्कृति के विषय में जो है इनसे महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। इनसे जो है उत्तर वैदिक कालीन जो समाज है उसकी बहुत डिटेल जानकारी मिलती है। ब्राह्मण ग्रंथ जो हैं वो वैदिक संहिताओं की वो व्याख्या है, कमेंट्री है, इनका एक्सप्लेनेशन है। आपसे कोई पूछे कि ये है क्या, तो आपको बताना है कि जो ये वेदाज हैं, आप जैसे वेदाज कहते हो, ये एक्चुअल में ऐसा कुछ नहीं है। ये जो है ये कमेंट्री है। जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, ब्राह्मण ग्रंथ ये वेदाज की ही कमेंट्री है। क्या है? वेदाज की ही कमेंट्री है। अब प्रत्येक संहिता के लिए अलग-अलग ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए। अब अलग-अलग ब्राह्मण ग्रंथ में जैसे कि हम ऋग्वेद की अगर बात करें तो ऋग्वेद में ऐतरेय और कौशिकी ब्राह्मण है। आप चाहो तो कहीं पर लिख सकते हो। मैं सभी को, मैं थोड़ा सा आ, मतलब अच्छा डेटा का आज कुछ इशू हो रहा है, रुकिएगा, मैं थोड़ा सा डेटा को एक बार देखता हूँ। चलो अब आ गया है ना, डेटा आ गया। कभी कभी जो है फ्लैक्चुएट हो जाता है। आज वायर वगैरह बोल रहा था कि जो हमें डेटा ये प्रोवाइड करके रखा है तो वायर का कुछ इशू हो गया था, इसके चलते थोड़ा बहुत इशू देखने को मिलते हैं। बाकी जो है कभी कभी हो जाता है थोड़ा। हाँ, हम क्या बात कर रहे थे कि मैंने आपको बताया कि भाई जो ये वेद हैं, वेदों को हम संहिता कहा गया और संहिताओं की ही कमेंट्री ब्राह्मण ग्रंथ है। अब ऋग्वेद के अंतर्गत मैं यहाँ पे थोड़ा सा बताता चलता हूँ, मैं अगेन बोल रहा हूँ कि यूपीपीसीएस में क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से, तो ध्यान रखिएगा। तो जो ऋग्वेद है आपका, ऋग्वेद के अंतर्गत जो है ऐतरेय और कौशिकी ब्राह्मण आते हैं। ऐतरेय, ऐतरेय और कौशिकी ब्राह्मण आते हैं ऋग्वेद के अंतर्गत। वहीं जो आपका यजुर्वेद है इसके अंतर्गत शतपथ और तैत्तिरीय, शतपथ और तैत्तिरीय ब्राह्मण आते हैं। लिख लेना प्लीज रफ में कहीं पर, ठीक है। और ये आपको नहीं सब कोई बताएगा, लेकिन मैं बार-बार बोल रहा हूं कि हमारा ये जो कोर्स हम यूपीएससी और यूपीपीसीएस, हमारा बैच तो यूपीपीसीएस ओरिएंटेड है, लेकिन यूपीएससी और यूपीपीसीएस हम दोनों कवर करेंगे। सामवेद में आप देखोगे तो सामवेद के अंतर्गत आपको जो है दो ब्राह्मण्स आते हैं, एक पंचविश है, एक पंचविश है, एक षड्विश है, एक षण्विश है, ठीक है। अथर्ववेद में भी दो, सॉरी, एक ब्राह्मण आता है गोपथ ब्राह्मण, गोपथ, ये इसके ब्राह्मण हैं। आपसे पूछे कि भाई ब्राह्मण ग्रंथ क्या है, तो इन संहिताओं की कमेंट्री है। इन संहिताओं की क्या है? कमेंट्री है। संहिताओं की कमेंट्री है, समझे? उनको हम क्या कहते हैं? ब्राह्मण ग्रंथ कहते हैं। डेटा का बार बार इशू हो रहा है क्या यार आज? आई थिंक चलो, तो ये क्या है? इनकी जो है कमेंट्री है। एंड नेक्स्ट वन, अब आते हैं हम जो है वेदांग पे। देखो, अगर हमें वेदांग को समझना है, जो वेदांग है, वेदों का अर्थ समझने और सूक्तों के सही उच्चारण के लिए वेदांग की रचना करी गई। जो इन वेदांगों की रचना है, देखो जरा इसका नाम से ही पता चलता है, वेदांग। तो अगर आपको वेदों को समझना है, इन्हें अभी समझाऊँगा, परेशान नहीं होना। पहले इसमें क्यों आए, क्योंकि इसी मतलब एक सीक्वेंस है। तो भाई अगर हमें वेदों को समझना है तो इनको समझने के लिए वेदांगों की रचना करी गई। सूक्तों के सही उच्चारण के लिए वेदांगों की रचना हुई। और वेदांगों में छह जो हैं वेदांग हैं। पहला है शिक्षा। अब जरा इसे लिंक करने का प्रयास करिएगा। वेद जो हैं उस समय का जो इलीट, मतलब जो खासकर इलीट तो नहीं कहेंगे, लेकिन पढ़ा लिखा सोसाइटी, जैसे कि आप देखोगे संस्कृत पे है, तो भाई ये भाषा जो है सब तो जानते नहीं थे। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल ऐसे समझो कि अगर सारे काम जो है भारत में इंग्लिश में होने लगे, तो बताओ कि ये भाषा सबको ही इससे तो परिचित है नहीं है। तो इसके समझने के लिए अगर हर जगह स्कूल खोले जाएँ पर्टिकुलरली, वैसे भी स्कूल चल रहे हैं लेकिन पर्टिकुलरली कि भाई प्रौढ़ शिक्षा भी इसके अंतर्गत दी जाएगी, सब कोई आए और इंग्लिश सीखे। तो इसी तरह जो वेद हैं, वेद जो है क्लासिकल लैंग्वेज में थे, जो जनता है वो सामान्य जनमानस जो है इन चीजों को, संस्कृत जो है एक इलीट लैंग्वेज है, तो आप सब आज तक तो समझ नहीं पा रहे हैं, पहले आप अंदाजा लगा सकते हैं। आज तो जो लिटरेसी रेट बहुत बढ़ गया है, पहले लिटरेसी रेट तो इतना था नहीं, और जब इतना लिटरेसी रेट नहीं था तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कितने कम लोग समझते रहे होंगे। तो भैया इनका इंटरप्रिटेशन या इनको समझने के लिए वेदांगों की रचना करी गई, सूक्तों का सही उच्चारण हो सके तब इनकी रचना आई। तो वेदांग छह हैं। पहला आता है शिक्षा।
ये जो शिक्षा है ये वैदिक शब्दों के शुद्ध उच्चारण के लिए इसका निर्माण हुआ। यहाँ लिखते जाइएगा, रफ वफ लेके बैठे हो, मतलब जो है जो शिक्षा इसका जो इमरजेंस है या निर्माण है, जो वैदिक शब्दों के शुद्ध उच्चारण के लिए इसका निर्माण हुआ। इसके बाद आता है कल्प। कल्प ये वैदिक जो कर्म कांड होते थे, तो कर्म कांडों को संपन्न कराने के लिए जो है कल्प में विधि है कि वैदिक कर्म कांड जो है कैसे संपन्न होंगे, इनमें रचना करी गई है, उनकी विधि के विधान है। इसके बाद आता है व्याकरण। भैया कोई भी भाषा बिना व्याकरण के संभव ही नहीं है। तो व्याकरण इसमें जो नाम है, जो धातु है, इसकी रचना, उपसर्ग है, जो प्रत्यय है, इसका जो है नियम बताया गया कि आप कैसे जो है करोगे। इसके बाद आता है निरुक्त। ये जो निरुक्त है, इस शब्दों की व्युत्पत्ति हेतु जो है नियम है, और यह भाषा शास्त्र का प्रथम ग्रंथ माना जाता है निरुक्त। और कई बार यूपीपीसीएस और बीपीएससी ने यहां से पूछा है, ठीक है। यास्क ने निरुक्त की रचना की थी, ये भी क्वेश्चन आया है। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भाई निरुक्त की जो रचना किसने की थी, तो यास्क ने की थी। और निरुक्त जो है शब्दों की, शब्दों की व्युत्पत्ति हेतु नियम है। यह भाषा शास्त्र का पहला ग्रंथ माना जाता है निरुक्त। इसके बाद आता है छंद। जो छंद है ये वैदिक साहित्य में जो गायत्री हो गया, त्रिष्टुप हो गया, जगती हो गया, बृहति का प्रयोग हो गया, ये सब जो है छंद में ही किया गया है। अगला आपका जो है वेदांग आता है लास्ट, ज्योतिष, और इसमें ज्योतिष शास्त्र के विकास को दिखाया गया है। इसके प्रसिद्ध जो आचार्य हैं वो हैं लगध मुनि। ज्योतिष के जो प्रमुख आचार्य रहे हैं वो लगध मुनि रहे हैं। तो यहाँ तक जो वेदांग को आप जो इसके छह वेदांग हैं इनके बारे में मैंने आपको बता दिया। होपफुली यहाँ तक किसी बच्चे को कोई डाउट नहीं होगा। अब देखो जो सूत्र लेखन का जो सबसे बड़ा विख्यात उदाहरण है जो सूत्र लेखन का, वो पाणिनि को माना जाता है। और पाणिनि का जो व्याकरण ग्रंथ अष्टाध्यायी है, तो ये भी जो पाणिनि का जो व्याकरण ग्रंथ जो अष्टाध्यायी ये व्याकरण ग्रंथ है, ये पाणिनि के द्वारा रचित है। और पाणिनि को जो है सूत्र लेखन का सबसे विख्यात जो है व्यक्ति माना गया है। और इनको करीब करीब 400 बीसी के आसपास जो है ये जो अष्टाध्यायी का टाइम पीरियड माना जाता है, मतलब 400 बीसी की चौथी जो है शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास।
पाणिनि ने अपने समय के समाज, अर्थव्यवस्था और संस्कृति पर भी जो है गहन प्रकाश डाला है। इनने ठीक है, इनकी जो किताब में जो व्याकरण के जो है नियम कानून है, लेकिन इन्हों इन्होंने मैंने क्या बताया कि उस समय की जो साइमल्टेनियस कोई किताब, कोई बुक, कोई छंद, कोई चौपाई या कुछ भी होगा तो समझो कि उस समय की सामाजिक दशा को, उस समय की राजनीतिक आर्थिक दशा को बयां करता है। चाहे वो आप कबीर की बात कर लो या फिर चाहे आप जो है हड़प्पा की बात कर लो या फिर जो मतलब चाहे कबीर की जो चौपाई वगैरह जो है, चाहे उनकी बात कर लो, उस समय की जो सामाजिक स्थिति का जो है एकदम देखने को मिलता है क्या स्थिति रही होगी, तो किसी भी टाइप की। एक महाभारत के बारे में आगे हम बताएँगे कि महाभारत जो ये महाकाव्य है महाभारत और इसके बारे में, तो ये बताओ वेदांगों के बारे में अगर यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई डाउट है। अब देखो वेदों को जो है हम वेदांगों के ही माध्यम से भली भांति तौर से समझ सकते हैं, ठीक है। आपसे ये पूछा जा सकता है शिक्षा, शिक्षा जो है उच्चारण विधि है, जो ज्योतिष है वो भागफल इससे निर्धारित होता है, कल्प जो कर्मकांड, और व्याकरण जो है शब्द व्युत्पत्ति व्याकरण से, और निरुक्त जो है भाषा विज्ञान है, और छंद जो है चतुष्पदी श्लोक है। ये वेदों के शुद्ध उच्चारण के लिए, यज्ञ वगैरह करवाने के लिए ये सहायक होते हैं। और इसी प्रकार वैदिक साहित्य को अक्षुण्य बनाए रखने के लिए सूत्र साहित्य का प्रणयन किया गया। वैदिक साहित्य को कंटिन्यू जो है आगे बढ़ाने के लिए सूत्र साहित्य का जो है प्रणयन किया गया। वहीं श्रौत सूत्र, ग्रह सूत्र और धर्म सूत्रों के अध्ययन से हम यज्ञीय जो विधि विधान है, जो यज्ञ करते हैं, कर्मकांडी जो विधि विधान है, जो राजनीति जो विधि व्यवहार है, इससे संबंधित जो है हमें जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। वेल, अब हम एक बार यहां पर जरा आ जाओ महाकाव्य पर। देखो वैदिक साहित्य के बाद भारतीय साहित्य में महाकाव्यों का समय आता है और इसमें रामायण और महाभारत ये दोनों प्रमुख महाकाव्य हैं। रामायण जो है हमारा आदि काव्य है और इसकी रचना महर्षि जो है वाल्मीकि ने करी। इससे हमें जो है हिंदुओं और यवनों और शकों के संघर्ष का जो है वर्णन मिलता है। महाभारत सॉरी रामायण में जो हिंदू हैं, जो यवन हैं, यवन प्रदेश के जो शक हैं, इनको इनके संघर्ष के बारे में हमें जानकारी मिलती है। दूसरा आप देखोगे कि हमारा जो महाकाव्य है महाभारत, और महाभारत की ये जो रच मतलब ये महाभारत ये जो वेदव्यास की रचना है, इससे प्राचीन भारतवर्ष की सामाजिक, धार्मिक, राजनैतिक इस दशा का वर्णन मिलता है और ऐतिहासिक दृष्टि से महाकाव्यों को एक विशेष महत्व नहीं दिया गया, क्योंकि इसमें जो वर्णित कथाएँ हैं वो कल्पना पे, मतलब आप देखोगे कल्पना का समावेश अधिक है और उसका कोई ऐतिहासिक जो है आ, मतलब पुष्टि भी नहीं होती है। तो इनको इतिहास में ऐसा वैसा कोई स्थान दिया नहीं गया है, इतिहास में इनको ऐसा कोई स्थान नहीं मिला। यहाँ तक अगर किसी भी बच्चे को कोई डाउट है तो पूछ लो। मैंने जैसे आपको कहा कि भाई महावेश जिसे जो वेदव्यास की कृति है, संभवतः जो है दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व से चौथी शताब्दी तक की स्थिति का आभास इससे महा जो है महाभारत से पता चलता है। आप देखो कि जो दसवीं शताब्दी जो बीसी के आसपास से, यानी चौथी शताब्दी बीसी के आसपास सदी ईसवी मतलब नॉट बीसी, तो इसका जो है टाइम पीरियड, इसकी स्थिति का आभास होता है। पहले जो है इसमें करीब अट्ठासी सौ श्लोक हुआ करते थे और इसका नाम जो है जय संहिता हुआ करता था। इसका मतलब ये विजय संबंधी संग्रह ग्रंथ था। और इसके बाद जो है इसमें श्लोकों की संख्या बढ़ गई और बढ़ करके चौबीस हजार हो गई। अब वर्तमान में इस महाकाव्य में जो है एक लाख से भी ज्यादा जो है श्लोक हो गए हैं और तदनुसार यह जो है सत सह, सत सहस्री संहिता या महाभारत कहलाने लगी। और इसके जो है इससे हमें तत्कालीन राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, इन सभी का ज्ञान होता है। ठीक है, तो यहाँ तक बताएँ किसी भी बच्चे को अगर कोई डाउट है। अच्छा, रामायण के बारे में जैसे थोड़ी सी श्लोकों के संख्या हालाँकि पूछा नहीं जाएगा, बल थोड़ा सा जान लो। इसमें जो श्लोकों की बात करी जाती है, कहा जाता है कि जो रामायण है इसमें छह हजार के आसपास जो है श्लोक थे और बढ़ा करके फिर आगे जो है इन्हीं को बारह हजार के आसपास कर दिया गया, बारह हजार श्लोक। वर्तमान में इसमें भी करीब चौबीस हजार श्लोक हैं और बढ़ गए। और इसकी रचना जो है संभवतः ईसा पूर्व पांचवी सदी से शुरू होती है, मतलब ईसा पूर्व की पांचवी सदी जो है शुरू होती है। और इसकी रचना जो है महाभारत के बाद तक जो है बाद तक की प्रतीत होती है। राजाओं के द्वारा किए गए जो है अनुष्ठान, तीन उच्च वर्णों के जो है धनाढ्य पुरुषों के द्वारा किए जाने वाले अनुष्ठान, सार्वजनिक यज्ञ, विधि विधान, स्रोत सूत्र इसमें से दिए गए हैं रामायण में।
जात कर्म यानी जो जन्मानुष्ठान है, नामकरण, उपनयन, विवाह, श्राद्ध, जो घरेलू और पारिवारिक अनुष्ठान विधि है, विधि विधान है, ग्रह सूत्र, ये इसमें पाए जाते हैं। स्रोत सूत्र और ग्रह सूत्र दोनों 600 से 300 ईस्वी के आसपास के हैं। वह स्रोत सूत्र और ग्रह सूत्र, तो ये ध्यान रखिएगा। वहीं जो है शुल्ब सूत्र में यज्ञ देवी के निर्माण की विधि जो है विविध प्रकार के मापों का विधान है, ज्यामिति और गणित का जो है अध्ययन मिलता है, अध्ययन का पता चलता है। और प्राचीनतम जो है एक बौद्ध ग्रंथ है जो कि पाली भाषा में है, तो यह मतलब पाली भाषा में लिखे गए थे और यह भाषा मगध और दक्षिण बिहार में जो है सामान्यतः आप, आप देखोगे तो बोली जाती है। और इन ग्रंथों में हमें जो है जो बौद्ध ग्रंथ इसके बाद जो आएँगे तो इसमें जो है हमें मगधी में मिल जाएगा, बहुत बहुत सारी भाषाएँ हैं। जब हम आगे बौद्ध साहित्य के बारे में डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर आगे बढ़ेंगे। अच्छा ये बताओ कि यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई ऐसा जिसको डाउट है, अगर कुछ कुछ पूछना चाहता है तो पूछ ले, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जल्दी से पूछो। कोई बच्चा ऐसा, चलो किसी को कुछ नहीं पूछना, राइट है ना? चलो अब हम आते हैं, आज डेटा का बड़ा इशू हो रहा है जहां तक, चलो फिलहाल ठीक है। तो ये आपने देखा, यहाँ तक किसी को कोई जो है डाउट वगैरह नहीं है। अब देखो आरण्यक हमारी तैत्तिरीय, मैत्रायणी, ऐतरेय, ये आरण्यक है। उपनिषद में छंद जो है छांदोग्य कल बताया था मैंने, कठोपनिषद जो है बृहदारण्यक का उपनिषद। उपवेद में आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्ववेद, शिल्पवेद कल की क्लास में हुआ था। दर्शन में सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा। देखो जो है ये षड दर्शन है। सामान्यतया भारत में नौ दर्शन जो है हैं, चारवाक को अगर मतलब चारवाक को मिला लें, और आठ दर्शन में आप देखोगे कि उसमें जो है कुछ खास चीज़ों की बात हो रही है, मतलब आत्मा परमात्मा, चारवाक जो है मतलब वो पराभौतिकवादी है। हम इसके बारे में जब आर्ट एंड कल्चर पढ़ेंगे तो या फिर जो है आगे बढ़ेंगे तो हम जो है दर्शन के बारे में देखेंगे। स्मृति वही कि भाई एक निश्चित टाइम फेज के बाद जो है आ, कुछ मतलब विद्वान रहे अपने टाइम पीरियड में, एक टाइम फ़ेज़ में, उस समय की जो सामाजिक स्थिति को कंट्रोल करने के लिए उन, उन्होंने जो है सामाजिक ये ग्रंथ रचे और वही हैं स्मृतियाँ भी। ठीक है? इसके बाद हम आते हैं ब्राह्मणेतर साहित्य। ब्राह्मणेतर साहित्य का मतलब क्या है? कि जो ब्राह्मण से इतर हो मतलब कि ब्राह्मण साहित्य नहीं हो, जो ब्राह्मण साहित्य से इतर हो, उसको हम ब्राह्मणेतर साहित्य कहते हैं। इसमें हम दो आ जाएगा भैया, एक बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य। तो पहले हम बौद्ध साहित्य की बात कर लेते हैं। देखो, बौद्ध साहित्य जो है ना, भारतीय इतिहास के साधन के तौर पे बौद्ध साहित्य का बहुत विशेष महत्व है। और बौद्ध साहित्य ग्रंथों में त्रिपिटक जो है सबसे महत्वपूर्ण माने जाते हैं। त्रिपिटक में यानी आपका जो सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। त्रिपिटक में जो है बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन है और इसको हम तीन भागों में क्लासिफाई कर सकते हैं। विनय पिटक, सॉरी, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। ये जो विनय पिटक है, ये संघ संबंधी जो नियम कानून है, ये आप देख रहे हैं सेकंड नंबर का, ये जो संघ में जो एक्चुअल में नियम कानून थे, नियम, आचार जो है, आचार संहिता, ये सारी चीजें, और इसमें शिक्षाओं का जो है संग्रह है। वहीं दूसरा जो आप देख रहे हैं कि ये जो सुत्त पिटक है, ये जो सुत्त पिटक, ये धार्मिक सिद्धांत जो होते हैं तो उन सिद्धांतों का वर्णन किया गया है। इसमें से धर्मोपदेश दर्शन है का संग्रह है। लास्ट में आता है अभिधम्म पिटक, ये दार्शनिक सिद्धांतों का संग्रह है। क्या है? ये दार्शनिक सिद्धांतों का संग्रह है। बौद्ध ग्रंथ जो है पाली भाषा में लिखे गए, और इसके पीछे क्या कारण है, आखिर पाली भाषा में क्यों लिखे गए? भाई ब्राह्मण ग्रंथ तो संस्कृत भाषा में लिखे गए, तो बौद्ध ग्रंथ क्यों पाली भाषा में लिखे गए? क्या इन्हें जो है संस्कृत नहीं आती थी? क्या ऐसा था? शायद ऐसा तो नहीं था। तो क्या वजह रही होगी? तो बड़ा सिंपल है। देखो भैया, ब्राह्मण ग्रंथ में आप देखोगे तो जब वैदिक पीरियड में ये जो है एलीट वर्ग का खासकर जो, जो है जो क्लासिकल लैंग्वेज होने के चलते तो ये जन सामान्य की भाषा तो नहीं बन पाई, सब लोग इसको नहीं समझ पाए। और पोस्ट वैदिक पीरियड में आरे आते आते काफी कुरीतियां हो गई, तो इसी के चलते जो है भारत में, भारत की गंगा घाटी में करीब तिरसठ तिरसठ प्रकार के धर्मों का उदय हुआ। उनमें से जो है बौद्ध, जैन मतलब दोनों जो है इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है। कुछ और हम देखेंगे, चाहे वो आ, आ, जैसे पकिदु काचायन हो या फिर जो है आपके अभी जो मैंने नाम लिया था चारवाक हो।
या और जो दर्शन है हम उनके बारे में देखेंगे। तो भैया क्या ज़रूरत है कि भाई बौद्ध जो हैं इनके जो दर्श मतलब जो इनके वही आप दर्शन ही कह लो, इनकी जो एक्चुअल में साहित्य है, जो इनका लिटरेचर है वो पाली भाषा में। देखो इन्हें ये तो भगवान बुद्ध को तो ये तो आइडिया लग गया है, या फिर मतलब यहाँ जो उस समय के जो धर्मगुरु हैं उनको ये तो पता चल गया है कि भैया संस्कृत जो है जन सामान्य की भाषा तो है नहीं है, ये क्लासिकल भाषा है, एलिट लोगों की भाषा है, कुछ पढ़े लिखे लोगों की भाषा है, तो ये जन सामान्य तक आप इससे नहीं पहुँच सकते हो। अगर आप अपने बौद्ध धर्म का प्रचार करना चाहते हो, इसमें जो कहते हैं कि जो कुरीतियां आ गई हैं पोस्ट वैदिक इरा में, अगर उन कुरीतियों को देखो, बहुत सारी चीजें हैं जो मिथ आ जाते हैं या कुरीतियां आ जाती हैं, तो भैया अगर उनको आपको समझाना है, आपको नियमबद्ध कर रहे हो, कुछ कर रहे हो, कुछ बना रहे हो, तो आप ऐसा करो कि जन सामान्य की भाषा में हो, आम आदमी की भाषा हो, ऐसे समझो ना कि अगर मान लो कि संविधान जो है सिर्फ इंग्लिश में हो, हिंदी में हो ही ना, तो भाई जो बच्चा या जो लोग इंग्लिश नहीं समझ पाते हैं तो उन्हें जो है संविधान का तो बहुत आइडिया नहीं होएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इसको हम लोकल की भाषाओं में जो है, जो लोकल की जो लैंग्वेजेस हैं, इसमें हम जो है इसको ट्रांसलेट करते हैं या आसानी से उपलब्ध हो जाए, तो मुझे लगता है कि एक वाइडर एरिया में इसका जो है क्या होगा, हो जाएगा, प्रसार हो जाएगा। और बौद्धों ने कुछ ऐसा ही समझ पाया, इस वजह से आप देखोगे कि इनके जो ग्रंथ हैं वो आपको पाली भाषा में मिलेंगे, ये जन सामान्य की भाषा है। अब बौद्ध ग्रंथों से संबंधित जो है जातकों में बुद्ध से संबंधित जो है घटनाओं का वर्णन किया गया है, जो जातक कथाएँ हैं तो बुद्ध के जन्म से संबंधित जो है इसमें से बात करी गई। इसमें बुद्ध ग्रंथ से संबंधित एक दीपवंश और महावंश, ये दो पाली ग्रंथ हैं और इनसे जो है मौर्यकालीन जो हिस्ट्री है उसके स्टेटस की जानकारी मिलती है। ये भी आपसे कई बार यूपीपीसीएस पूछता है, यही पूछ लेगा कि दीपवंश या फिर जो महावंश, ये जो है महावंश किससे संबंधित है, तो ध्यान रखना ये बौद्धिज्म से संबंधित है। आपको एक ऑप्शन जैनिज्म देगा और वो गलत ही होगा। इसके बाद जो मिलिंद पन्हू आप देख रहे हो, ये जो है ये नागसेन के द्वारा रचित और ये भी पाली भाषा में ही है। इसमें जो हिंद यवन शासक मिनांडर हैं उनके बारे में इसमें सूचना मिलती है। इसके बाद आता है भाई बौद्ध धर्म में जो एक हीनयान संप्रदाय हो जाता है। बौद्ध धर्म एक्चुअल में दो संप्रदायों में बट जाता है, आगे हम आगे की क्लासेस में देखेंगे। तो उनका एक जो है हीनयानियों का एक ग्रंथ होता है कथावस्तु। इसमें महात्मा बुद्ध के जीवन चरित्र और उनके जो कथानक है उनका वर्णन किया गया है कथावस्तु। और महायानियों का भी एक ग्रंथ होता है ललित विस्तार, दिव्यावदान, और इस पर जो है चमत्कारिक वर्णन किए गए हैं। अभी मैं बताऊँगा कि इसके पीछे वजह क्या है कि आखिर दिव्यावदान में चमत्कारिक वर्णन क्यों किए गए हैं।
और जो कथा वस्तु है वो हूबहू जो बुद्ध के दर्शन है, उसकी जो फिलॉसफी है, जो चीजें कही गई हैं, ये उनकी ही बात क्यों करते हैं? चलो एक बात थोड़ा सा बता ही देता हूं। देखो क्या होता है, आ, हर एक धर्म जो है उसकी कुछ कुछ चीजें एक्सट्रीम होती हैं, मतलब एक्सट्रीम की जो सभी को फॉलो कर पाना बहुत मुश्किल होता है। कुछ चीजें जन सामान्य लायक होती हैं। बुद्ध में भी कुछ चीजें ऐसी थी कि कुछ लोग जो है मतलब एक्सट्रीम चीजें थी, मतलब उसके नियम कड़े थे, कड़े कायदे कानून थे, तो भाई इनको समान ज्यादा लोग नहीं फॉलो कर पाएंगे। तो बौद्ध धर्म की फिलॉसफी को लेकर के इसमें से डिस्प्यूट हुआ और इसमें जो है दो भाग में बट गया, एक हीनयान और महायान। हीनयान एक कम लोग थे जो बुद्ध की जो ओरिजिनल फिलॉसफी है, ओरिजिनल दर्शन है, उसी पर भरोसा करते थे। लेकिन जो महायानी थे ये खूब मेजोरिटी में थे, जनसंख्या इनकी खूब ज्यादा थी। तो इनने जो है भगवान बुद्ध के चमत्कारिक प्रयोग को देखो, ये भी भगवान बुद्ध को मान रहे हैं, लेकिन जो भगवान बुद्ध ने स्टार्टिंग में जिस चीज का विरोध किया, <laughs> ये जो महायानी है उसी के चमत्कारिक, बुद्ध के चमत्कारिक प्रयोग को लेकर के जो है ये आगे बढ़ते हैं। और महायानियों का अगर ग्रंथ होगा तो उसमें क्या बात होगी, वही चमत्कारिक वर्णन ही तो होंगे, वो अपनी चीजों को रखेंगे, ठीक है। अब आगे जब हम बौद्धिज्म के मतलब जो हीनयान महायान के बारे में जब बौद्धों के बारे में जो महाजनपद काल या बुद्ध काल बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, परेशान नहीं होना है। अभी तो सिर्फ हमारी कल और आज की क्लास आप देख रहे हैं कि इतनी बृहद क्लास जो कि ऑप्शनल में नहीं होती है, लेकिन फिर भी हम जो है मात्र सोर्सेस में दो क्लासेस डिस्कस कर रहे हैं। अब आता है जैन साहित्य। भैया जैन साहित्य जो है, जैन साहित्य को आगम कहा जाता है, आगम। और जैन ग्रंथों में जो परिशिष्ट परमन है, भद्रबाहु चरित और आचारांग सूत्र, भगवती बालिका जो भगवती सूत्र, कालिका पुराण, ये जैन ग्रंथ के, सॉरी जैन साहित्य के सबसे महत्वपूर्ण जो है जैन ग्रंथ है। और जैन ग्रंथ का आपसे यूपीपीसीएस ये पूछ सकता है कि प्रारंभिक इतिहास, मतलब जैन ग्रंथ का प्रारंभिक इतिहास कहां से पता चलता है, कौन से ग्रंथ? तो कल्प सूत्र है। कल्प सूत्र से जैन धर्म के प्रारंभिक इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। और कल्प सूत्र के बारे में कहा जाता है कि इसकी रचना जो है भद्रबाहु ने करी थी, भद्रबाहु ने करी थी। तो ये तो हो गया भैया जैन साहित्य। अब एक बार हम पिछली स्लाइड में वापस आते हैं।
और इस स्लाइड में आपने देखा कि धार्मिक साहित्य कंप्लीट कर ली। अब धर्मनिरपेक्ष साहित्य मतलब कि जो वैसे साहित्य जिनका संबंध एज सच डायरेक्टली जो है धर्म से नहीं होगा। उस समय बहुत सारे ऐसे शासक रहे होंगे, शासक के दरबार में विद्वान लोग रहे होंगे, तो उन्होंने जो है ऐसी कुछ रचनाएँ करी होंगी, उन्होंने भी अपने शासन चलाने के लिए नियम कानून बनाए होंगे जो धर्म से इतर होंगे। तो भाई ये जो है धर्मनिरपेक्ष साहित्य या फिर जो है लौकिक साहित्य कह सकते हो। ये जो इसके अंतर्गत ऐतिहासिक और अर्ध ऐतिहासिक ग्रंथों और जीवनियों का जो है विशेष उल्लेख किया गया है। अब ऐतिहासिक रचनाओं में सबसे महत्वपूर्ण आ जाता है अर्थशास्त्र, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, और जो अर्थशास्त्र का विशेष रूप से उल्लेख किया जाता है। और अर्थशास्त्र की जो रचना है, मॉडर्न पीरियड में एक बड़े शासक होते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, और इनके प्रधानमंत्री होते हैं कौटिल्य, विष्णुगुप्त भी इन्हें कहा गया है। तो इनमें चंद्रगुप्त की, इन्होंने कौटिल्य ने उनको कैसे शासन चलाना चाहिए या चंद्रगुप्त की शासन प्रणाली या शासन व्यवस्था पर इन्होंने जो है अपने इस ग्रंथ में जो अर्थशास्त्र में फोकस्ड किया है। One day one day exam या यूपीपीसीएस या जो मतलब ऐसे एग्जाम हैं वो कभी-कभी जो है ऐसे पूछ लेते हैं कि जो अर्थशास्त्र किससे संबंधित है, तो ध्यान रखना ये शासन व्यवस्था से संबंधित है। आपको बहुत सारे ऑप्शन देंगे तो नाम अर्थशास्त्र होगा तो आप इससे बहुत कंफ्यूज आ जाएँगे कि अच्छा नाम तो अर्थशास्त्र है तो इससे संबंधित क्या होगा, तो बेशक उस उनकी किताब का नाम अर्थशास्त्र है लेकिन ये शासन व्यवस्था से संबंधित है। ठीक है, यहाँ तक बताओ, अभी और हैं, परेशान मत हो, लेकिन यहाँ तक बताओ किसी भी बच्चे को अगर कोई डाउट वगैरह है, आज तो कोई क्वेश्चन भी नहीं पूछ रहा है, क्या सभी को सारा चीज आ रहा है? बढ़िया है, अरे पूछ लो, डरो नहीं। चलो अब देखो भैया, इन्हीं मतलब आगे जो है कल्हण के द्वारा रचित राजतरंगिणी, संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं के क्रमबद्ध इतिहास जो है लिखने का प्रथम प्रयास जो है इसी में किया गया है। आदि काल से लेकर के ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी के आरंभ तक के कश्मीर के प्रत्येक शासक के काल की घटनाएँ इसमें जो है राजतरंगिणी में मेंशन की गई हैं, और ये भी धर्मनिरपेक्ष साहित्य के अंतर्गत आता है।
एक और है अर्ध ऐतिहासिक रचनाओं में जो पाणिनि का अष्टाध्यायी, कात्यायन की वर्तिका, पतंजलि का जो है महाभाष्य और विशाख दत्त का मुद्रा राक्षस, कालिदास का मालविकाग्नि जो है मित्रम, ये सभी उस टाइम पीरियड की जो है धर्मनिरपेक्ष साहित्य के अंतर्गत हम इनको जो है कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखें इन सभी का नाम प्रॉपर यहाँ पर मेंशन किया। इसमें से ये पूछा जा सकता है, इनके नाम भी ध्यान रखिएगा और राइटर के नाम, मतलब जो है इनके जो ग्रंथ के जिन्होंने संकलित किया तो ये पूछा जाएगा, ठीक है। तो अर्थशास्त्र के कौटिल्य, राजतरंगिणी के कल्हण, पाणिनि के जो है मतलब अष्टाध्यायी के जो है पाणिनि, विशाखा मुद्रा राक्षस के विशाखदत्त, अभिज्ञान शकुंतलम के जो है कालिदास, मालविकाग्निमित्रम इन्हीं की है, रघुवंशम, मेघदूतम और जो है बाणभट्ट का हर्षचरित। वहीं ऐतिहासिक जीवनियों में जो है अश्वघोषकृत बुद्धचरित, बाणभट्ट का जो मैंने आपको बताया हर्षचरित, वाकपति का गौणवहो, एमपी पीसीएस में यहां से क्वेश्चन पूछा था, मतलब ये बहुत पॉपुलर नहीं रहा लेकिन यहां से क्वेश्चन बना दिया। और बिल्हण का जो है विक्रमान देव चरित्र, बिल्हण का विक्रमा विक्रमांक देवचरित्र, संध्याकर नदी कृत जो है रामचरित, हेमचंद्र कृत का कुमारपाली चरित्र और जयानक कृत और पृथ्वीराज विजय, ये जो है महत्वपूर्ण है। इसके बाद जो है बाकी की सारी चीजें मैं ऑलरेडी आपके सामने जो है बताई दिया कौन किसकी है। बाकी की आगे जब जैसी हमारी क्लास बढ़ेगी तो आगे मैं ये भी बता दूंगा। कई बार जो है यूपीपीसीएस में ये भी पूछ लेता है कि भाई जैसे राजतरंगिणी में मैंने बताया तो भाई ये कल्हण के द्वारा रचित है। कश्मीर के राजवंशों का इसमें से जो है एक क्रमबद्ध इसमें से वर्णन किया गया है। अष्टाध्यायी जो है ये पाणिनि के द्वारा रचित है और ये व्याकरण ग्रंथ है। वहीं जो महाभाष्य है ये पतंजलि के द्वारा रचित है, अष्टाध्यायी पर ये जो टीका है, और पुष्यमित्र जो शुंग है उनके विषय में ये जानकारी देता है। वहीं जो मुद्रा राक्षस है ये विशाख दत्त के द्वारा है और मौर्य काल के बारे में इसमें से जानकारी मिलती है। वहीं एक और है कथा सारित सागर, ये सोमदेव के द्वारा, और ये भी जो है मौर्य काल के पीरियड की जानकारी। नीतिसार जो है कामंदक और गुप्तकालीन राजतंत्र के बारे में जो है इसमें से जानकारी मिलती है। अर्थशास्त्र के बारे में जानते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, अभी मैंने बताया ही आपको। मालविकाग्निमित्रम जो कि एक कालिदास और ये शुंग वंश पर जो एक मतलब उसकी जानकारी देती है। बाण बाणभट्ट का जो है हर्षचरित है, ये बंगाल का जो एक सॉरी हर्ष की उपलब्धियां हैं हर्षचरित में, ठीक है। और एक संध्याकर नदी है जो कि रामचरित जिनकी रचना है।
और बंगाल के शासक होते हैं रामपाल, उनकी जीवन कला है एक्चुअल में रामचरित में, और यहाँ बहुत कंफ्यूज करता है। तो रामचरित संध्याकर नदी की। चंद्रबरदाई जो है पृथ्वीराज रासो, मतलब चंद्रबरदाई जो है पृथ्वीराज रासो के लेखक रहे और पृथ्वीराज चौहान की इसमें उपलब्धियों का वर्णन किया गया है। ठीक है, संगम साहित्य में जो है तिरुकुरल, ये संगम साहित्य है, तो तिरुकुरल, कुरल, शिल्पाधिकारम, मणिमेखलई, जीवक चिंतामणि, ठीक है, ये आपके संगम साहित्य के अंतर्गत कुछ। इसके बाद हम आते हैं वापस इसी स्लाइड में, और यहाँ पर देखें आप, इस पहली स्लाइड में आप नजर डालिए, पुरातात्विक स्रोत कल की क्लास में देखा, साहित्यिक स्रोत भी हमने कल थोड़ा पढ़ा और आज जो रही सही चीजें रही भारतीय साहित्य के अंतर्गत। अब हमें विदेशी साहित्य पर नजर डालना है, तो विदेशी, एक मिनट, विदेशी साहित्य में हम देखेंगे कि यूनानी रोम के जो लेखक हैं इनके द्वारा लिखित जो है चीजें क्या हैं, क्या-क्या रचनाएँ हैं, क्या-क्या बात करी गई। कुछ चीनी लेखक हैं और अरबी लेखक हैं, कुछ चीनी लेखक और अरबी लेखक। ये यूनान और रोम के जो लेखक हैं, तो यूनान के जो प्राचीन लेखकों में एक टेसियस और हेरोडोटस, हेरोडोटस का नाम तो आप जानते ही होंगे, ये दोनों नाम बहुत प्रसिद्ध हैं और ये यूनान के हैं, ध्यान रखिएगा, ये कहाँ के, यूनानी हैं। ये जो आप टेसियस हैं, ईरान का इनको टेसियस को राजवैद्य कहा जाता था, और टेसियस का जो वर्णन है ये अधिकांश जो कल्पित कहानियाँ हैं, कपोल कहानियाँ हैं, जो कि पूर्णतः जो है अविश्वसनीय है, तो उन पे है ये। दूसरा मैंने आपको जो हेरोडोटस बताया है, इनको जो है इतिहास का पिता कहा जाता है, और इन्होंने जो पांचवी सदी में हिस्टोरिका की है इन्होंने रचना करी, और इसमें जो इन्होंने फारस और भारत के संबंधों का वर्णन किया है हेरोडोटस। एक अगले व्यक्ति आते हैं सिकंदर के साथ जो आते हैं, नियार्कस, आनेसिक्रिटस और अरिस्टोबुलस, ये सिकंदर के साथ आते हैं। फिर इसके बाद सिकंदर के पश्चात, सिकंदर के बाद पश्चात के जो है मतलब सिकंदर के पश्चात के लेखकों में तीन राजदूत, एक मेगस्थनीज, डायमेकस और डायोनीसियस, ये बहुत महत्वपूर्ण है। एक मेगस्थनीज की रचना है इंडिका।
और जो है ये मेगस्थनीज जो सेल्यूकस निकेटर हैं, इनके राजदूत हुआ करते थे। मेगस्थनीज ने अपनी इस रचना में इंडिका में जो मौर्ययुगीन समाज है, संस्कृति है, उसके बारे में लिखा है। वहीं जो डाइमेकस हैं, इन्होंने सीरियन नरेश और एंटियोकस के जो राजदूत थे और इन्होंने बिंदुसार के राज दरबार में जो है अपना काफी टाइम बिताया। डायोनीसियस के बारे में थोड़ा सा सुन लो। जो आपके ये डायोनीसियस हैं, ये मिस्र नरेश जो टॉलेमी फिलाडेल्फस हैं, इनके राजदूत हुआ करते थे, जो कि बिंदुसार कुछ स्रोतों, जो मतलब अन्य स्रोतों से जो है अशोक के, अशोक को भी पढ़ने में मदद मिलती है। तो कहा जाता है ये बिंदुसार के जो है राज दरबार में आए हुए थे। एक और व्यक्ति मिलते हैं प्लिनी, और इसने पहली सदी में नेचुरल हिस्ट्री नामक एक पुस्तक लिखी थी और इसमें इन्होंने जो है भारत के पशुओं, पौधों और खनिज पदार्थों की जानकारी दी थी प्लिनी ने, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। एक टॉलेमी, इनकी एक पुस्तक है ज्योग्राफी, और ये किसी अज्ञात लेखक की पुस्तक है। इसके बाद आता है चीनी लेखक। अब भाई चीनी यात्रियों के विवरण में जो है प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों से चीनी यात्रियों का जो है यात्रा वृतांत की एक महत्वपूर्ण स्थान रख, स्थान रखता है। और ये चीनी यात्री जो है बौद्ध धर्मानुयायी, मतानुयायी हुआ करते थे। भारत में बौद्ध जो है तीर्थ स्थानों की यात्रा और बौद्ध धर्म के विषय में जानकारी प्राप्त करने के लिए ये जो है आया करते थे। एक बहुत प्रमुख नाम आता है, आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, फाहियान। जो फाहियान है ये पांचवीं सदी के स्टार्टिंग में चंद्रगुप्त जो द्वितीय होते हैं, जिनको विक्रमादित्य कहते हो, उनके शासनकाल में ये भारत आते हैं और इन्होंने भारतीय समाज और यहाँ की संस्कृति, आर्थिक स्थिति पर जो है अपना प्रकाश डालते हैं। वहीं एक दूसरे व्यक्ति हैं ह्वेन सांग, ये भी चीनी यात्री हैं और इनकी सातवीं सदी की जो है हर्षवर्धन के समय ये भारत आते हैं और इनकी एक बहुत महत्वपूर्ण रचना है सियुकी। कई बार पूछा गया है यूपीपी में, तो ये ध्यान रखना ह्वेन सांग की है सियुकी। एक व्यक्ति हैं इत्सिंग और ये सातवीं सदी के अंत में जो है लगभग भारत आते हैं और अपने विवरण में जो है नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमा जो है विक्रमाशिला विश्वविद्यालय और अपने समय के भारत का जो है ये वर्णन करते हैं। ये आपके चीनी लेखक हैं। कुछ अरबी लेखकों में अल सुलेमान, अल मसूदी, इब्न बतूता ये हैं। भाई अरब व्यापारियों की बात करें तो अरब व्यापारी और लेखकों के विवरण विवरण से हमें जो पूर्व मध्यकालीन भारतीय समाज और संस्कृति के बारे में जानकारी मिलती है। और इन लेखकों में जो अलबरूनी है, इब्न बतूता है, ये मतलब प्रमुख नाम है, महत्वपूर्ण नाम है, तो इनके बारे में जो है जानकारी मिलती है। देखो जो अलबरूनी है, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ।
ये जो कि है ग्यारहवीं सदी में महमूद गजनवी के साथ ये भारत आते हैं और अरबी में लिखी गई इनकी एक कृति है तहकीक हिंद, ध्यान रखना। एक है किताबुल हिंद, यानी भारत की खोज, किताबुल हिंद का मतलब भारत की खोज है। तो आज भी इतिहासकारों के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण स्रोत है। और वेरी फर्स्ट टाइम eighteen eighty eight, अठारह सौ अट्ठासी में एक जो है एडवर्ड साची ने अरबी भाषा से तहकीक हिंद को अनुवाद जो है आ, अंग्रेजी में करवाया था। ये भी कई बार बीपीएससी में पूछा गया है या यूपीपीसीएस में कि जो है तहकीक हिंद का जो है अनुवाद कब और किसने करवाया था, तो एडवर्ड साची ने 1888 में करवाया था। अरबी लेखकों में जो अलबरूनी के अतिरिक्त जो है अल बिलादुरी, सुलेमान हसन, निज़ाम, फरिश्ता, निज़ामुद्दीन, इब्न बतूता, बहुत सारे जो है साथ आने वाले कुछ है लेखक रहे। थोड़ा सा इब्न बतूता के बारे में मैं आपको बताता हूँ कि इनके द्वारा एक जो है लिखित यात्रा वृतांत रेहला बहुत प्रमुख है, कई बार पूछा गया, इब्न बतूता का ही है रेहला, जो कि अरबी भाषा में रचित है, अरबी भाषा में लिखा गया है और चौदहवीं सदी में पर्याप्त जो है उपमहाद्वीप के सामाजिक सांस्कृतिक जीवन के विषय में इनसे जानकारी मिलती है और इसमें बढ़िया बढ़िया रोचक कहानियां हैं। अब सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने उसे दिल्ली में कहा जाता है इब्न बतूता को काजी के पद पर जो अपॉइंट किया था, बाद में जो है उसे अपना राजदूत बना करके इसको चीन भेज दिया था इब्न बतूता को। आपने एक चीज और मतलब इनके बारे में सुना हुआ, इब्न बतूता पहन के जूता है ना, तो वो देखिएगा आप। अच्छा, यहाँ तक बताओ किसी भी बच्चे को अगर कोई डाउट है तो पूछ लो। यानी जो प्राचीन भारत के इतिहास के अध्ययन के स्रोत थे, हमने उनको आज तक की क्लास में जो है कंप्लीटली डिस्कस कर लिया है। होपफुली मैं ये मान के चलता हूँ कि यहाँ तक किसी भी बच्चा को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अगर किसी को कोई डाउट है तो आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, एक एक बच्चे का मैं रिप्लाई करूँगा। चलो पूछो, मैं आपका जो है टाइम थोड़ा सा ले रहा हूँ, चलो पूछो जल्दी से। किसी बच्चे को कोई डाउट हो तो पूछ लो। और मैंने बोला कि ये मेरा नंबर है, कोई बच्चा किसी प्रकार से जानकारी चाहता है हमारे कोर्स के बारे में, 9555 031427, ये हमारा जो है मोबाइल नंबर है, ठीक है।